Hello everyone, a very good evening. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग बढ़िया होंगे। आ जाओ जल्दी से, चलो आज का सेशन जल्दी से स्टार्ट करते हैं। शाम के पाँच बज चुके हैं एंड आज का सेशन डेढ़ घंटा नहीं चलेगा, almost one hour ten minutes तक हो जाएगा हमारा कंप्लीट। आज मैं आपसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करा के ले लूंगा। एक हमारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है, थोड़ा सा पुराना है बट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाला है। तो आप कह सकते हो कि 2015 का होने वाला है, मतलब बहुत ही ज़्यादा पुराना है। And I am very sure कि आपने इसे सॉल्व नहीं किया होगा। मोस्ट ऑफ the बच्चे, 90% बच्चों ने इसे पहले सॉल्व नहीं किया होगा। तो आज के सेशन के अंदर आपको बहुत ज़्यादा अटेंटिव रहना है। मैं जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछूं उसका आंसर आपको लाइव चैट के अंदर करना है। हेलो वर्तिका, कैसे हो? Hello Shreni, hello Jyotsna, I am very fine. आज मैं बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हूँ। दोपहर को बहुत ज़्यादा हेडेक था, फिर फिर मतलब हो गया ठीक ठाक, ठीक है। एंड ऐसे कैसे हो गया कि आज मैं दिन भर अपने काम में ही था। तो आज का सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपको उसके आंसर कमेंट सेक्शन के अंदर करने हैं। हेलो राजा, कैसे हो? आपको 20% ऑफ मिल सकता है NEET यूजी के Subscription के ऊपर। आपको लिए बैच होने वाले 2024 के लिए एज वेल एज 25 के लिए, ठीक है। उसी के साथ देखना AIMT all India mock test होने वाली है NEET यूजी 2023 के लिए, तो जिसके अंदर आपको 7 times before the actual NEET UG 2023 सब कुछ मिल जाएगा इसके अंदर मेरे दोस्तों। ये आपकी स्टार्ट होने वाली है मार्च 19 से 2023 के लिए और अप्रैल 30 तक ये वैलिडिटी रहने वाली है, हर एक संडे दोपहर को 2 बजे। मतलब एक्चुअली इसका एक आपको फायदा हो सकता है मेरे दोस्तों कि हर संडे के लिए ही आपको मिलने वाली है, दोपहर से लेकर 2 से लेकर 5 से लेकर 20 बजे तक, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल होने वाली है। यहाँ पर आपके सामने वर्थ वगैरह सब कुछ है मेरे दोस्तों। आप कोड यूज करना हमारा VD1, तो आप इसके अंदर एनरोल हो जाओगे। Hello happy, hello and next Kartik, कैसे हो? हेलो गौरी, गौरी मैं आपको रिप्लाई करना रह गया, मैं बाद में कर दूंगा, ठीक है। Hello R R M, hello Lekha, कैसे हो? यस आ जाओ। आरएम बैच है neet 2025 के लिए, अगर आप में से कोई प्रिपेयर करना चाहता है, अगर आपके भाई बहन वगैरह कोई है तो उसके अंदर आप एनरोल कर सकते हो। हेलो आयुष, कैसे हो? लक्ष्य बैच है neet 2025 के लिए मेरे दोस्तों, इसके अंदर भी आप एनरोल कर सकते हो, ठीक है। अर्ली बर्ड ऑफर रहने वाली है, 50% तक ऑफ मिल जाएगा इसके अंदर आपको मेरे दोस्तों। Unacademy कोंटा सेंटर के अंदर I I T J double E, NEET UG और फाउंडेशन के लिए आपके एडमिशंस ओपन रहने वाले हैं, इसके अंदर आपको 20% ऑफ मिल जाएगा। हेलो सैयद, कैसे हो? एंड फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, ठीक है। सर ये प्रचार क्यों? अरे प्रचार नहीं होता है, ठीक है, कुछ फॉर्मेलिटीज होती है ना यार। देखो आपको ये सभी चीज़ें प्रोवाइड की जाती है तो कोई तो चीज़ें होनी चाहिए, ठीक है। इसमें कोई इतना नहीं होता, हम ज़्यादा 5-10 मिनट नहीं लगाते, बस 1-2 मिनट के अंदर कवर हो जाता है। तो आज मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आज का session one of the best session होना चाहिए एंड आपकी ज़िंदगी में आपको ये सेशन याद भी रहना चाहिए। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, जो तो following is the correct option. जिंदगी में जल्दी से एक करेक्ट ऑप्शन चूज करो। फाइटोफोरा एसेप्टेट माइसेलियम बेसिडियोमाइसेट्स, अल्टरनिया हो जाएगा sexual reproduction is absent deuteromycetes. Very good, so option B is the correct answer. Deuteromycetes को हम कहते हैं मेरे दोस्तों इम्परफेक्ट फंगाई। क्यों? क्योंकि इस बेचारे के पास में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की कमी होती है, इसके पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होने वाला है मेरे दोस्तों, बेचारा रोता रहता है। क्यों? अल्टरनेरिया कोलेट्राइकम वगैरह इसके पास नहीं होता, deuteromycetes. Next question, in which of the following gametophyte is not independent free living फ्री लिविंग आपको पूछा है मेरे दोस्तों। गैमेटोफाइट किसका नॉट इंडिपेंडेंट फ्री लिविंग होने वाला है? जल्दी से question one of the most important है, यह फाइव स्टार होने वाला है। यश श्रेणी फाइव स्टार क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी जल्दी। फुनारिया, मर्कैंथिया, टेरिस और उसी के साथ पाइनस। बहुत बढ़िया आयुष बेटा, बहुत बढ़िया। प्रणीत आंसर फ्यूनारिया नहीं आ जाएगा, option D is the correct answer. आपका जो पाइनस होता है मेरे दोस्तों, इसका गैमेटोफाइट आपका नॉट इंडिपेंडेंट फ्री लिविंग होने वाला है। Very good, so option D is the correct answer. अगर ये क्वेश्चन पता नहीं था अभी याद कर लो, दिमाग में छाप दो, ठीक है, ठीक है, दिमाग में छाप दो, अपने शरीर पर कहीं लिख दो, गजनी बन जाओ, बट कर डालो। Next question, which one of the following statement is wrong? जल्दी से। Algin and carrageenan are products of algae, okay. Agar agar is obtained from the Gelidium as well as the Gracilaria. Chlorella and the spirulina as used as the space food and mannitol is stored food in the rhodophyceae. इसे करेक्ट करके बता दो जल्दी से। Okay, let me tell you, algin और कैरागिन जो होता है मेरे दोस्तों प्रोडक्ट है अलगी के। कैरागिन आपका रेड अलगी का है और अल्गिन आपके ब्राउन मुंडे, ब्राउन अलगी का होने वाला है। अगर अगर जो होता है आप जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस यूज करते हो तो आपको जेलेडियम ग्राशुरिया मतलब आपके रेड अलगी से मिलता है। क्लोरेला और आपके जो स्पिरुलिना होने वाले हैं वो आपकी सिंगल सेल प्रोटीन की तरह यूज किए जा सकते हैं स्पेस फूड की तरह, ठीक है। अगर मैं भी एस्ट्रोनॉट होता तो मुझे भी खाने को मिल जाता, ठीक है। मैनिटोल जो होता है मेरे दोस्तों रोडोफाइसी के अंदर नहीं हो जाएगा। आपका लैमिनारिन, लैमिनारिन ए ए ठीक है, लैमिनारिन और उसी के साथ मैनिटोल मेरे दोस्तों ये आपके फायोफाइसी के अंदर होता है, मतलब किसके, ब्राउन मुंडे के अंदर, ब्राउन अलगी के अंदर होता है। वेरी गुड, यस अंशिका कैसे हो, किसने आंसर बताया था? Yes yes, very good Ayush, very good Ayush, very good Supriya. Yes, floridean starch किसके बीच में होता है? वो रोडोफाइसी के बीच में हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, the guts of cow as well as the buffalo के पास क्या होता है? आपको एक चीज पता है, आप कभी गांव में गए हो, ठीक है, अगर आप कभी गांव में गए हो तो जो भैंस वगैरह होती है उनका जो डंग होता है मेरे दोस्तों, ठीक है, उसे क्या करते हैं, उससे थोड़ा सा पतला कर देते हैं और उसे फिर बाद में सुखाने के बाद जला देते हैं, तो जलता है, बहुत अच्छे से जलता है। रीजन क्या है मेरे दोस्तों, क्योंकि उसके अंदर आपका मिथेनोजेंस प्रेजेंट होते हैं। मिथेनोजेंस क्या है, आपके मोनेरा के बैक्टीरिया होने वाले हैं, जो कि एक बहुत ही प्यारा सा, एक बहुत ही स्वीट सा एक प्रेजेंट करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं गैस, जिसे हम कहते हैं मीथेन, ठीक है। तो मीथेन इन्फ्लेमेबल होता है, जलता है, जिसकी वजह से हमें मुफ्त में क्या मिल जाती है मेरे दोस्तों, एनर्जी मिल जाती है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, male gametes are flagellated. Flagellated होना मतलब उनके पास मोटिलिटी होना, खुद फिर घूम फिर सकते हैं। हमारे है क्या फ्लैजिलेटेड? हमारे पास फ्लैजिला ही नहीं है भैया, ठीक है। हमारे पास क्या है, टेल है स्पर्म्स के पास, तो मोटिलिटी किसके पास होने वाली है? जल्दी से, क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है। हैप्पी ने कहा सी, लिखा ने भी कहा सी, आयुष ने कहा डी, ओके, लिखा ने कहा सी, मोस्ट ऑफ द बच्चे सी कह रहे हैं Ectocarpus. Let me tell you my friends कि आपका जो ब्राउन अलगी होने वाला है, कौन सा ब्राउन अलगी, तो फायोफाइसी। फायोफाइसी के पास आपके बायफ्लैजिलेटेड गैमेट्स होते हैं, चाहे वो सेक्सुअल हो चाहे वो असेक्सुअल हो। एक्टोकार्पस, डिक्टियोटा, लेमिनेरिया, सरगैसम, फ्यूकस, ये सभी एग्जांपल्स आपके ब्राउन अलगी के होने वाले जिनके पास फ्लैजिलेटेड होते हैं। एंड नॉन फ्लैजिलेटेड की अगर हम बात करेंगे मेरे दोस्तों तो नॉन फ्लैजिलेटेड आपके रेड अलगी में होता है। रेड अलगी वाला बेचारा मुंह नहीं कर सकता, ठीक है, वो बेचारा लंगड़ा होता है मेरे दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, vascular bundles in the monocotyledons are considered close because, जल्दी से आपका जो वैस्कुलर बंडल होता है मोनोकॉट्स के बीच में खास करके, ठीक है, लाइक आप पता कर सकते हो मेज, ठीक है, उनके बीच में जो वैस्कुलर बंडल्स होते हैं उसे क्लोज क्यों कहते हैं? A bundle sheath surrounds the each bundle, cambium is absent, there are no vessels with perforations and xylem is surrounded by all of all around by the phloem. Yes, very good. Option B is the correct answer, क्योंकि उनके जाइलम और फ्लोएम के बीच में मेरे दोस्तों क्या प्रेजेंट नहीं होता है, उनके बीच में कैम्बियम प्रेजेंट नहीं होता है, और कैम्बियम प्रेजेंट ना होने की वजह से उनके पास सेकेंडरी ग्रोथ इल्ले नहीं होती मेरे दोस्तों। ओके, तो मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि बताने में मुझे खेद हो रहा है कि ये, ये जो आपके पास दिया है, ठीक है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन की डायग्राम है, ठीक है, तो इसको देखो, इसको देखने के बाद मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिखा दूंगा। ओके, एक्टिनोमॉर्फिक बाइसेक्सुअल कैलेक्स 5 फ्यूज दिया है, कोरोला 5 फ्यूज दिया है with the connection with your दिया एंड्रोशियम के साथ, और गाइनेशियम आपका बाइकल्पलरी सुपीरियर दिया है, ठीक है। ये चीज किसकी है आपको बताना है, और इसके अंदर बताना है कि ये फ्लोर, फ्लोरल फॉर्मूला किससे बिलोंग करता है। जो फ्लोरल फॉर्मूला मैंने आपको अभी दिखाया था वो किससे बिलोंग करता है, जल्दी से, एलियम, सेस्बानिया, पेटूनिया और ब्रासिका। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो आपको एक चीज पता है क्या, आपको सब्जी खाना पसंद है मेरे दोस्तों? सब्जियां खाते हो क्या? क्या मुंह बनाते हो सब्जी खाते समय? मेरे को तो पहले ना सब्जियां बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। मैं मम्मी को हर बार बताता कि यार मम्मी क्या बनाया ये, ठीक है, ऐसा मम्मी वैसा मम्मी। जब मैं मेस को चला गया ना तब मेरी मम्मी की कीमत, कीमत मतलब पता है ना कि इंपॉर्टेंस पता चला मेरे को। तो ये आपका पेटोनिया होता है मेरे दोस्तों, ये फैमिली आपकी होने वाली है सोलैंसी फैमिली, ठीक है। सोलैंसी फैमिली का दूसरा नाम जल्दी से, सोलैंसी फैमिली का दूसरा नाम, मेरी स्पेलिंग के ऊपर ध्यान मत दिया करो मेरे दोस्तों, ठीक है। बीइंग अ कॉन्वेंट और द सीबीएसई स्टूडेंट मेरे को स्पेलिंग अच्छे से याद नहीं होती। क्या होने वाला है इसका आंसर आपका? वेरी गुड, इसे आप कहोगे पोटैटो फैमिली मेरे दोस्तों, ठीक है। यस, इसे हम कहते हैं potato family. Very good. Petunia आपका एक ऑर्नामेंटल होने वाला है, वेरी गुड, हैप्पी, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, a major characteristic of the monocot root is the presence of. एक सिंपल सी चीज पूछना चाहूंगा दोस्तों, हम सभी के पास कुछ ना कुछ तो कैरेक्टरिस्टिक होता है। लाइक आपको कोई पसंद होगा, क्यों? क्योंकि वो बहुत अच्छा दिखता है, उसका एक कैरेक्टरिस्टिक होने वाला है, ठीक है। यस यस यस, तो मोनोकॉट रूट का आपका एक कैरेक्टरिस्टिक क्या होने वाला है? Open vascular bundles, scattered vascular bundles, vasculature without cambium और cambium sandwich between the phloem as well as the xylem. एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, उनके बीच में ओपन नहीं होता, उनके बीच में क्लोज होते हैं। क्यों? क्योंकि वैस्कुलेचर विदाउट कैम्बियम होता है, तो उनके बीच में क्या एब्सेंट होता है भैया? इनके बीच में सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है, तो सेकेंडरी जाइलम, सेकेंडरी फ्लोएम और सेकेंडरी टिश्यू नहीं बन पाएगा भैया। तो बेचारे कैसे ग्रो करते हैं? क्यों? क्योंकि उनके पास एक सेकेंड अनदर ग्रोथ होती है, बट इनके पास सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है मेरे दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, Keel is the characteristic feature of, जल्दी से कौन सा एस्टिवेशन? अगर कील होगा तो कौन सा एस्टिवेशन होने वाला है और कौन सी फैमिली का नाम लोगे? जल्दी से, कौन सी फैमिली मेरे दोस्तों, खानदान कौन सा होगा इसका? जल्दी से भैया, इसका खानदान होने वाला है फैबेसी भैया, ठीक है, फैबेसी भैया। और एस्टिवेशन के अंदर आप डाल सकते हो वेक्सिलरी, ठीक है, सबसे ऊपर का किल, ठीक है, उसके स्टैंडर्ड, उसके नीचे आपके आ जाएंगे विंग्स वगैरह आ जाएगा, सभी चीजें, ठीक है। तो इसका आंसर आपका आ जाएगा इंडिगोफेरा मेरे दोस्तों, ये आपकी फैबेसी खानदान से बिलोंग करती है। पी बिन फैमिली करेक्ट है मेरे दोस्तों, ये भी करेक्ट है, यस। एंड सबसे खास चीज अगर मैं आपको बता दूं तो आपका इंडिगोफेरा क्या है, इंडिगोफेरा क्या है मेरे दोस्तों? डाई है क्या? बहुत बढ़िया भैया, ये डाई है, ये आपका आप सर के ऊपर लगा सकते हो। कौन सा डाई है? ये आपका ब्लू डाई आप कह सकते हो, ठीक है, very good. So option B is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, पेरीगाइनस फ्लावर्स किसके अंदर पाया जाएगा? What is the meaning of perigynous? मतलब ये बेचारा हाफ इंफीरियर होता है बेटा, ठीक है, क्या होता है? हाफ इंफीरियर होता है, ना घर का ना घाट का, इसे आप कह सकते हो। तो पी से आपको कुछ याद आता होगा मेरे दोस्तों, पी आर पी, ठीक है, पी प्रपोज करता है किसको? पी को, मतलब क्या है? प्लम रोज पीच बेटा, ठीक है, प्लम क्या करता है? रोज को पीच देता है। बहुत बढ़िया भैया, कुछ भी मत बताया करो, हमारा दिमाग बहुत अच्छा है, गंदे दिमाग मत में मतलब ख्याल मत डाला करो, वेरी गुड। तो हाफ इंफीरियर हो जाएगा perigynous, that is the plum rose peach. कौन सा? Plum rose peach, P R P. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, leaves becomes modified into the spines, कांटे, कांटे, फूल और कांटे मूवी देखिए, बहुत पुरानी मूवी है but one of the best movie है। फूल और कांटे, पत्थर और दिल, जल्दी से, लीव्स किसके बीच में, स्पाइंस के बीच में कन्वर्ट हो जाते हैं? Opuntia, pea, onion, silk, cotton. भैया हमें बहुत अच्छे से पता है कि ओपोंशिया जो हमारा होता है, ठीक है, उसके बीच में उसके जो पत्ते होते हैं वो किसके बीच में कन्वर्ट हो जाते हैं? स्पाइंस के बीच में कन्वर्ट हो जाते हैं। एंड यहाँ पर भी स्पेलिंग मिस्टेक है, still we can understand. Pea जो होता है मेरे दोस्तों, पी के बीच में जो होते हैं वो टेंड्रिल्स होते हैं। ऑनियन के बीच में फ्लैशी लीव्स पाया जाता है, ठीक है। मुझे जल्दी बता दो, सिल्क कॉटन के बीच में, कॉटन पता है ना मेरे दोस्तों, क्योंकि जुप जुप जुप, कॉटन के बीच में कौन सा होता है, पाल्मेटली या पिनाटली? पाल्मेटली कंपाउंड लीफ या पिनाटली कंपाउंड लीफ, जल्दी से कमेंट के अंदर बताना है, नहीं बताओगे तो बेटा काला कौवा काट खाएगा। जल्दी से, क्या होता है? बल्ब होता है, ओके ठीक है, ठीक है, जल्दी से, पाल्मेटली होता है बेटा, वेरी गुड, ठीक है। मैंने पाल्मेटली की आपको एक ट्रिक क्या बताई थी, just look at my hand, ठीक है, ये क्या है, मेरा पाल्म है। तो यहाँ पर कैसे होता है कि यहाँ पर एक कॉमन पॉइंट पकड़ना है और जहां से आपकी ये ब्रांचेस निकलती है। So this is the palmately, pinnately नहीं भैया, palmately compound leaf, very good. तो यहाँ पर आपका पाल्मेटली आ जाएगा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, the structures that are formed by stacking of organised flattened membranous sacs in the chloroplast. ये किसके काम में आता है? रेस्पिरेशन के काम में आता है ना, ठीक है, रेस्पिरेशन में आता है ना यार, ठीक है। कौन से स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि stacking of organised flattened membrane से बनते हैं? कौन से होते हैं? क्रिस्टा होता है, ग्रैना होता है, स्ट्रोमा, लैमेली होता है, स्ट्रोमा होता है। यस भैया, इसका आंसर बहुत ज्यादा सिंपल है, इसे हम कहेंगे ग्रैना। भैया ये हमारा फोटोसिंथेसिस के अंदर काम में आता है, ठीक है, धूप, ठीक है, याद है किसी ने तो धूप किया था <laughs> यार, हमारे बॉलीवुड की कॉन्सेप्ट कितनी बढ़िया है, ठीक है। एक एलियन आता है, जो कि फोटोसिंथेसिस करता है। कैसे? धूप करके। याद देखा होगा आपने वो कौन सा मूवी रे, कौन सा मूवी वो हमारा ऋतिक रोशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, the chromosomes in which centromere is situated close to one end. Simple question है, is situated close to one end, close to one end. जल्दी से जल्दी से, जादू, यस कोई मिल गया, यस कोई मिल गया, यस गाने से याद आ गया। जल्दी से, क्लोज टू वन एंड क्या होने वाला है? वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया, इसका आंसर आपका एक्रोसेंट्रिक होने वाला है। Let me tell you the important things, ठीक है। आपका जो मेटासेंट्रिक होता है एकदम मिडल पोजीशन में होता है, ठीक है। अगर मिडल से थोड़ा दूर जाओगे ना तो सब मेटासेंट्रिक मिल जाएगा, अगर उससे और भी ज्यादा दूर जाओगे तो आपको मिल जाएगा एक्रोसेंट्रिक, और अगर टेलोसेंट्रिक चाहिए तो टेलोसेंट्रिक के लिए आपका टर्मिनल होता है। तो मेरे दोस्तों अगर आपको कभी भी पूछा जाए कि टेलोसेंट्रिक क्या होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज उसके अंदर टर्मिनल ये शब्द ढूंढना। पूजा एट द एंड कहना भी करेक्ट रहेगा, but terminal is the important word, ठीक है। ये तो की टू द सक्सेस होने वाला है। अगर ये चाबी लगा दोगे तो आपकी गाड़ी बहुत दूर तक जाएगी, ठीक है, जब तक ये आपकी जिंदगी का पेट्रोल खत्म नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, यस नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से, select the correct matching in the following pairs. Smooth endoplasmic reticulum oxidation of phospholipids, smooth endoplasmic reticulum synthesis of lipids, rough बनाता है ग्लाइकोजन और रफ बनाता है फैटी एसिड्स। जल्दी से, ओके जल्दी जल्दी जल्दी, ओके भैया terminal telocentric, very good, crystal clear sir, thank you यार, बहुत बढ़िया मेरे दोस्तों, कितने प्यारे हो यार, ठीक है, कितने प्यारे बच्चे यार, देख नहीं सकता आपको बट फिर भी बहुत प्यारे हो। क्यों? क्योंकि आंसर बहुत अच्छे से करो। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आपका लिपिड्स बनाता है मेरे दोस्तों, और ग्लाइकोलिपिड्स जो आपका होता है, मतलब ग्लाइकोलिपिडाइजेशन आप कह सकते हो, जो कि आपका गोल्गी बॉडीज में होता है आगे जाके, ठीक है, आगे जाके फर्दर प्रोसेसिंग। और आपका जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो आपका बना देगा प्रोटीन। क्यों? क्योंकि ये ट्रांसलेशन में हेल्प करा देगा मेरे दोस्तों। तो रफ जो होता है उसके ऊपर क्या प्रेजेंट होता है? रफ के ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, स्मूथ के ऊपर कुछ भी प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, true nucleus is absent in, थोड़ा सा दिमाग लगा दो, थोड़ा सा पैरों के ऊपर हाथ रखो थोड़ा सा, अरे सॉरी सर के ऊपर हाथ रखो थोड़ा सा जल्दी से। ट्रू न्यूक्लियस किसके अंदर एब्सेंट होने वाला है? जल्दी जल्दी जल्दी, थोड़ा सा खुश रहो यार, ठीक है, तो उदास मुंह लेके मत आया करो क्लास में, थोड़ा सा खुश खुश। यस सुप्रिया वेरी गुड बेटा, आंसर करेक्ट है। कुंदन आपका भी आंसर करेक्ट है। राजा आंसर थोड़ा इनकरेक्ट है। सुधाकर, भूषण, आस्था, विद्यश्री, गौरी एंड बहुत बढ़िया। यस जोपिन, तो इसका आंसर अनाबेना ही का क्यों करना था मेरे दोस्तों, ठीक है, तो एनाबेना ही क्यों करना था? क्योंकि ये आपका प्रोकैरियोट्स के बीच में गिना जाएगा, ठीक है, तो प्रोकैरियोट्स के बीच में गिना जाएगा, दैट्स व्हाई आप अपने लोग को पता है, ठीक है, अपन को पता है कि प्रोकैरियोट्स के बीच में उसे बाइंड नहीं किया जाता है, तो ट्रू न्यूक्लियस कहना वो भी एक अच्छी बात रहेगी, ठीक है। So option A is the correct answer, Anabaena, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, which of the following is not an inclusion body found in the prokaryotes? Inclusion bodies के अंदर क्या पाया जाता है भैया? कुछ भी जो कि स्टोर किया जाए, ठीक है, अदर देन एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट्स, ऐसा भी आप कह सकते हो, ठीक है। तो प्रोकैरियोट्स के अंदर कौन सी इंक्लूजन बॉडी नहीं है? यस वेरी गुड सुप्रिया, बहुत बढ़िया, जल्दी से।
ओके श्रेणी कोई बात नहीं, अभी से अभी से कंटिन्यू कर लो। तो इसका आंसर बहुत ज़्यादा सिंपल है मेरे दोस्तों, phosphate granule, glycophysan granule, glycogen granule, ये सभी आपकी स्टोर्ड बॉडीज होने वाली है, ठीक है, मतलब क्या इंक्लूजन बॉडीज होने वाली है। बट जो पॉलिज्म होता है मेरे दोस्तों, पॉलिज्म किस चीज से बना होता है? अरे हाथ दिए ना मेरे दोस्तों भगवान ने, ठीक है, काय को दिए? खाना खाने के लिए और चैटिंग करने के नहीं मेरे दोस्तों यार, टाइप करके बता दो ना भैया। ये आपका एक एम आर एन ए होता है, ठीक है, जो कि बहुत ही ज्यादा राइबोसोम्स के साथ एसोसिएटेड होता है, लाइक पूजा ने बता दिया, बहुत बढ़िया। यस आस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, ट्रांजिशन, सॉरी ट्रांजिशन क्या होता है यार, transpiration as well as the root pressure, पानी को कैसे बढ़ाते हैं। देखो प्लांट कितने लंबे होते हैं यार, ठीक है, कितने लंबे होते हैं देखो, और जमीन से पानी जाता है ऊपर तक, मामूली चीज है क्या, ठीक है, भगवान है मेरे दोस्तों, भगवान है तो कैसे जाता होगा, ठीक है। तो ट्रांसपिरेशन जो होता है वो आपकी स्ट्रॉ की तरह होता है। नारियल पानी कभी पीते हो मेरे दोस्तों, तो स्ट्रॉ से किसी नारियल पानी को खींच देते हो ना आप, ठीक है, वैसे ही प्लांट भी ट्रांसपिरेशन के थ्रू खींच देता है। क्यों? क्योंकि ट्रांसपिरेशन के वक्त गैसेस का एक्सचेंज होता है, ठीक है, गैसेस का एक्सचेंज मतलब आप कह सकते हो कि वहां पर रेस्पिरेशन टाइप ही होता है, ठीक है, टाइप ही कह रहा हूँ, नॉट द एग्जैक्ट थिंग मैं कह रहा हूँ। तो उस वक्त क्या होता है मेरे दोस्तों कि पानी को खींचा जाता है, वाटर फ्लो को खींचा जाता है, वहां पर कोहेजन, एडेजन, बहुत ज्यादा सरफेस टेंशन, बहुत ज्यादा चीजें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। और रूट प्रेशर जो होता है वो एक्टिव एब्जॉर्प्शन से भी कह सकते हो, बट वो प्रेशर लगाता है, ऐसा ढकेल देता है। तो pulling and the pushing it respectively भैया, yes option B is the correct answer भैया, so option B is the correct answer, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने यह रहा, to minerals known to be required in the large amounts. मैंने क्या कहा था, मिनरल एंड न्यूट्रिशन के ऊपर अगर क्वेश्चन आएगा तो 90% चांसेस है कि मैक्रो न्यूट्रिएंट माइक्रो न्यूट्रिएंट्स ही पूछेंगे, उनके पास नए क्वेश्चंस बनाने की कोई ताकत ही नहीं है, तो उनकी इस आ, कमजोरी का आप फायदा उठा सकते हो मेरे दोस्तों। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन से आपके? मैक्रो खो नहीं पसंद का सरका मग, ठीक है, मतलब क्या, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, potassium, ये क्या होता है, सल्फर होता है, कैल्शियम, उसके साथ मैग्नीशियम, ये सभी आपके मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं जिनकी अमाउंट 10 मिलीमोल से ज्यादा लगती है, ठीक है, इससे ज्यादा लगती है। वेरी गुड। तो फॉस्फोरस आ जाएगा, पोटेशियम आ जाएगा, ऑप्शन सल्फर आ जाएगा, कैल्शियम आ जाएगा, so option A is the correct answer. अगर मैं इससे निकाल दूं तो इससे मैंगनीज निकाल सकता हूं मेरे दोस्तों, अगर इससे निकालना चाहूंगा तो सेलेनियम को निकाल सकता, एक्सक्यूज मी, बोरॉन को निकाल सकता हूँ, अगर इससे निकालना चाहूंगा तो आयरन को निकाल सकता हूँ, बहुत ज्यादा चीजों को निकाल सकता हूँ। तो आज ही मैं आपको चेतावनी देना चाहूंगा, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को याद कर लो, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। ये राज किसी को मत बताना, ठीक है, एनटीए का राज मैंने खोल दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, what causes a green plant expose to the light on the only one side to bend towards the source of light. ये चीज आपने देखी होगी, हमारे तो एक चचा थे, ठीक है, एक चचा थे, ठीक है, और चचा का एक लड़का था, उन दोनों का नाम बताना है, ठीक है, चचा का भी नाम बताना है और चचा के लड़कों का भी नाम बताना है, एक ही लड़का था बेचारे का।
तो मेरे को क्या लगता है चाचा ने खुद से रिसर्च किया होगा और फिर बाद में लड़के का भी नाम डाल दिया, ठीक है। ऐसा मेरा भी नाम गया है तो मेरे लड़के का भी गया। कौन से चचा थे, उन्होंने भी ये किया था, और चाचा का लड़का, तो ये दोनों ने किया था। उसी के साथ हमारे एफ डब्ल्यू वेंट चचा दूसरे और चचा थे, ठीक है, यस यस यस, उन्होंने भी ये चीज की थी। अरे बेटा चार्ल्स डार्विन, फ्रांसिस डार्विन, चचा और चाचा का लड़का बोल रहा हूँ ना, एफ डब्ल्यू वेंट ने उससे क्या किया था, निकाला था। तो क्या होता है मेरे दोस्तों, आपका जो ऑक्सिन होता है, ऑक्सिन का नाम दूसरा होता है टू ग्रो, ये आपकी एनसीईआरटी में आपने कभी पढ़ा होगा, ठीक है। तो एक्यूमुलेट होता है शेडी साइड पर, जिसकी वजह से प्लांट क्या करता है, मैं इधर चला मैं उधर चला, मतलब क्या करता है, जहां पर भी सनलाइट हो, सनलाइट के डायरेक्शन में बेचारा मुड़ जाता है। क्यों? क्योंकि with the help of auxin. Auxin क्या होता है, शेडेड लाइफ पर चला जाता है, और बेचारा ये जो सिलोप्टाइल होता है, ठीक है, सिलोप्टाइल, मैं इधर चला मैं उधर चला, very good, yes, Charles Darwin and the Francis Darwin, very good. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, इन अ रिंग गर्ल प्लांट, बेटा गर्ल मतलब लड़की वाला, ठीक है, नहीं आपको लगेगा कि एक लड़की आएगी बेचारे प्लांट को एक रिंग पहना देगी, बेटा ऐसा कुछ नहीं होता है, एक ख्याली पुलाव डालना बंद कर दो, ठीक है, यस। तो ये जो रिंग गर्ल प्लांट होता है, इसके बीच में हम क्या करते हैं, एक प्लांट लेते हैं, ठीक है, अच्छा वाला प्लांट लेते हैं एक अच्छे वाले सीजन में, उसके ऊपर क्या करते हैं, सर कट करते जाते हैं जब तक हमारे फ्लोएम वगैरह एंड कर, मतलब कट हो जाए। तो जब भी हमारा फ्लोएम कट होगा तो एक सिंपल सी चीज देखना, आपके जो पत्ते थे मेरे दोस्तों लीव्स, वो फोटोसिंथेसिस करेंगे, मतलब उनके पास फूड होगा, बट बेचारा फ्लोएम मरने की वजह से रूट्स तो मर जाएंगे। क्यों? क्योंकि रूट्स के पास फूड नहीं आ पाएगा, तो सबसे पहले रूट्स मरेंगे। तो मुझे एक चीज बता दो, रूट मरने के बाद क्या प्लांट जिंदा रह पाएगा? बता दो, क्या बेचारा जिंदा रह पाएगा या तड़प तड़प के मर जाएगा? क्या होगा? बेचारा तड़प तड़प के मर जाएगा, ठीक है। तो वैसे उसके अंदर कोई मॉडिफिकेशन भी हो सकते हैं, ठीक है, उसके बाद में हमने कभी स्टडी नहीं किया है, बट बेचारा मर ही जाएगा, ठीक है, यस, रेस्ट इन पीस बेचारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, typical growth curve in the plants. अभी मैं एक सिंपल क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, in the plants growing in the natural habitat, जंगल में मेरे दोस्तों, नेचुरल हैबिटेट मतलब ही जंगल, ठीक है, वो बस क्या होता है, नेचुरल हैबिटेट वगैरह यूज करने से बहुत बढ़िया लगता है, देखो मैं कितना होशियार हूँ, नेचुरल हैबिटेट, बेटा जंगल में अगर मैं ग्रोथ कर पूछूं जंगल में तो कैसा दिखाई देगा? ऑब्वियसली सिग्मॉइड ही दिखाई देगा। रीजन मैं आपको बताता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि जब नेचुरल हैबिटेट होगा या तो जंगल होगा, वहां पर सीजनल वेरिएशंस होंगे, तो सीजनल वेरिएशंस के अंदर भी वो हर एक सीजन के बीच में, हर एक साल वो आपको सिग्मॉइड दिखाई देगा, हर एक बार हर एक साल सिग्मॉइड दिखाई देगा, ठीक है। So option A is the correct answer. देखो हमारा सेशन बस रटने वाला सेशन नहीं होना चाहिए, इसके बीच में कॉन्सेप्ट भी कवर होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कवर होने चाहिए और आपको आइडिया भी आनी चाहिए मेरे दोस्तों, ठीक है। बस रटना is not our intention. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, which one gives the most valid and the recent explanation of stomatal movement. जल्दी से, यह क्वेश्चन मैंने पहले भी सॉल्व करा के लिया है। Transpiration, potassium influx and efflux, starch hydrolysis और द गार्ड सेल फोटोसिंथेसिस। जल्दी से जल्दी जल्दी जल्दी, बहुत बढ़िया। लेट मी टेल यू, थोड़ा सा दिमाग लगाते ना, तो स्टोमेटा क्या करता है, ट्रांसपीरेशन करता है। ट्रांसपीरेशन कहना अच्छा रहेगा क्या? हाँ ठीक है। तो इसके पास एक सेल्स होती है मेरे दोस्तों, इसके पास किडनी शेप्ड एक सेल्स होती है जिसे हम कहते हैं गार्ड सेल्स। इसे हम क्या कहते हैं, गार्ड सेल्स। तो जब भी आपका पोटेशियम का इन्फ्लक्स होता है, पोटेशियम जब अंदर जाता है, ये बेचारी फूल जाती है और फूलने की वजह से ओपन हो जाती है, ठीक है, मैं तो ओपन हो गई जुप जुप। और जब ये आपका इफ्लक्स होता है, मतलब पोटेशियम निकल जाता है, तो बेचारी कैसे हो जाती है, कोमत जाती है, मतलब क्या होता है, फिर से क्लोज हो जाती है। तो ये होता है मेरे दोस्तों पोटेशियम की influx as well as the efflux की वजह से। प्लीज टेल मी, ह्यूमंस के बीच में पोटेशियम एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड या इंट्रा सेलुलर, जल्दी से। टर्गर प्रेशर, वेरी गुड बेटा, ज्योत्सना ने कितना प्यारा आंसर बताया, टर्गर प्रेशर। कितने प्यारे हो यार, ठीक है, कितने प्यारे बच्चे हो आप सभी लोग। यस आस्था, आस्था घेरी, यस, पूजा चौहान, दीप्ति कुमारी, भूषण है, आयुष मिश्रा है, सभी लोग आंसर करना है, ठीक है। ऐसे नई नवई दुल्हन की तरह मत बैठा करो शर्मा के। यस मनोज, शर्मा के मत बैठा करो कि कैसे आंसर करूंगा भैया, देखेंगे या नहीं देखेंगे। वेरी नाइस, तो इसका आंसर आपका होने वाला है, बहुत बढ़िया, इंट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है, बहुत बढ़िया। Next question, the hilum is scar on the, important question, NCERT से पूछा है ये क्वेश्चन का दो जगह से रेफरेंस है। एक तो आपका morphology of, uh, flowering plants first chapter, और सेकंड चैप्टर है, uh, sexual reproduction in the angiosperms. दो जगह से एक सिंपल कॉमन क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, जल्दी से। हाइलम क्या होता है मेरे दोस्तों, आपका एक गड्ढा होता है, एक थोड़ा सा स्कैर होता है, एक दरी की तरह होता है, जहां पर आपका फ्यूनिकल अटैच होता है। Let me tell you the correct statement, ठीक है। जस्ट सपोज कि यहाँ पर आपका ओविल होता है, ओविल के जगह पर भी आप कंसीडर कर सकते हो, कंसीडर कर सकते हो, बट सीड के बीच में या आपके प्लासेंटा के साथ जो कनेक्ट करता था ना पहले, पहले फर्टिलाइजेशन से पहले, वो चीज बनाती है फ्यूनिकल के साथ। फ्यूनिकल को आप अम्बिलिकल कॉर्ड के साथ, अ, रिलेट करा सकते हो, ठीक है। So option A is the correct answer, बहुत बढ़िया। Yes, hilum is, in phloem is not, yes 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 correct है, बट उसका फंक्शन हो सकता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे दोस्तों, which one of the following may require pollinators. Pollinator चाहिए बट जेनेटिकली वो ऑटोगैमी होने वाली है। देखो सिंपल इंपॉर्टेंट चीज है, पॉलिनेटर तो लग सकते हैं, ठीक है, बट जेनेटिकली वो ऑटोगैमी है। क्या आंसर हो सकता है जल्दी से? तो इसका आंसर भैया बहुत ही ज्यादा सिंपल है भैया, हम आपको बता देते हैं कि हमारा एक प्लांट है भैया, ठीक है, यस। तो इसका एक प्यारा सा फ्लावर है, अभी मैं एक दूसरा काला फ्लावर ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। तो क्या है मेरे दोस्तों कि जब पॉलिनेशन होता है ना, तब एक सेम प्लांट होता है, ठीक है, सेम प्लांट होता है, बट डिफरेंट इसके बीच में फ्लावर होता है, ठीक है। तो एक सिंपल सी चीज देखना, एक सिंपल सी चीज, अगर मैं इस भी फ्लावर को ले लूं या इसी फ्लावर को ले लूं, दोनों का जेनेटिक मटेरियल सेम होने वाला है, जीन सेम ही होने वाले। रीजन क्या होने वाला है मेरे दोस्तों, क्योंकि अगर आप अपने शरीर की कोई भी सेल लोगे तो जीन तो सेम ही होने वाले ना, तो इसे हम कहेंगे geitonogamy. Very good, option is the correct answer. Xenogamy बस अकेला होता है जो कि जेनेटिकली वेरिएंट लाता है, ठीक है, बहुत बढ़िया। जीनोगैमी क्या होता है, बस अकेला होता है जो कि जेनेटिकली वेरिएंट्स लाता है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, पगला हग रहे सारी, ओके ठीक है। <clears throat> क्लेस्टोगैमी क्लोज स्ट्रक्चर है, सेल्फ पॉलिनेशन, यस करेक्ट है। Next question.
बहुत दिनों से ना मेरी तबीयत बहुत ही खराब है, ठीक है, क्या पता भगवान का, भगवान क्या सिम्टम दे रहा है, कुछ दिनों के बाद हमारा क्या ही हो जाएगा, ठीक है, जाने दो, भगवान पुकार रहे शायद। चलो जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। Which one of the following statement is not correct? Okay, आपने आंसर बता भी दिया, नहीं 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 नहीं। ओके, एक सिंपल सी चीज़ देखना, ऑप्शन डी आपका इनकरेक्ट नहीं है मेरे दोस्तों, वो करेक्ट है। Let me tell you the correct option my friends. जल्दी से चतरा ने कहा है, अतिका ने कहा ऑप्शन सी, जल्दी से इसे करेक्ट करके कोई तो बता दो, जल्दी से करेक्ट करके बता दो। Option C is the incorrect option. Let me tell you, the flowers pollinated by the flies and bats नहीं मेरे दोस्तों, बीटल्स होना चाहिए, ठीक है, बीटल्स होना चाहिए, सीक्रेट यहाँ पर फोर, ठीक है, ऑर्डर टू अट्रैक्ट देम, जल्दी से। तो ऑप्शन सी आपका इनकरेक्ट होने वाला है। सॉरी यार मुझे खांसी आ गई थी, दैट्स वाई मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, कंफ्यूज हो गया मतलब थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हो गया। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन होने वाला है मेरे दोस्तों सी। यहाँ पर तो उनकी प्रिंटिंग मिस्टेक है, आज के पेपर में उनकी प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो यहाँ पर आपका बीटल्स आने वाला है मेरे दोस्तों। सो ऑप्शन सी इनकरेक्ट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, in ginger vegetative propagation occurs through, जल्दी से जिंजर के अंदर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन कैसे होता है? बहुत ज़्यादा सिंपल चीज़ है मेरे दोस्तों, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन मतलब क्या, यहाँ पर क्लोन की, क्लोन की फॉर्मेशन होती है। बहुत बढ़िया, यहाँ पर आपकी क्लोन की फॉर्मेशन होती है मेरे दोस्तों। तो क्लोन की फॉर्मेशन मतलब कैसे हो जाएगी कि एक सिमिलर टाइप ऑफ आपका, एक्सक्यूज मी सॉरी, ठीक है, मतलब एक सिमिलर टाइप ऑफ द आपका एक प्लांट प्रोड्यूस हो जाएगा। तो आपका जो जिंजर होता है मेरे दोस्तों, उसके अंदर आपका राइजोम होने वाला है। बहुत बढ़िया, जल्दी से ऑफसेट के एग्जाम्पल्स बता दो, ऑफसेट के एग्जाम्पल बता दो। टर्मरिक भी आता है, बहुत बढ़िया। ऑफसेट का एग्जाम्पल क्या होने वाला है, कोई बता सकता है मुझे? सही है, करेक्ट है, बहुत बढ़िया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा मेरे दोस्तों, which of the following are the important floral rewards to the animal pollinator? जल्दी से पिस्टिया इकोर्निया हो जाएगा, बहुत बढ़िया, वाटर हाइसिंथ वगैरह। इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। Which of the following are the important floral rewards to the animal pollinator? जल्दी से एनिमल पॉलिनेटर्स के लिए इंपॉर्टेंट रिवॉर्ड्स क्या होने वाले? Colour and the large size of the flower, इससे उसे अट्रैक्ट किया जाता है, ठीक है, उससे उसे अट्रैक्ट किया जाता है। तो वो देखते हो कि यार कितना बढ़िया फ्लावर है, चलो इसके ऊपर थोड़ा सा चक्कर मारा, तो चक्कर मारने को जाता है बट पॉलिनेशन करके जाता है, ठीक है। तो नेक्टर और उसी के साथ पोलन ग्रेन्स उसके लिए एक रिवॉर्ड होना चाहिए। देखो इतना बढ़िया काम करता है ना यार पॉलिनेशन का, फोकट में तो नहीं करेगा मेरे दोस्तों, कुछ तो चीजें लेगा ना, बट बेचारा पैसा भी नहीं ले सकता, तो नेक्टर और पोलन ग्रेन्स लेता है। Next question, how many pairs of the contrasting characters in the pea plants were studied by Mendel in his experiment? यहाँ पर कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स पूछे और पेयर्स के फॉर्म में पूछा, जल्दी से पेयर्स पूछिए, जोड़ी मेरे दोस्तों, जोड़ी, वेरी गुड। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि उन्होंने 14 कैरेक्टर्स यूज किए थे, 14 कैरेक्टर्स जो कि पेयर में हुआ करते थे, तो यहाँ पर आपकी 7 पेयर होने वाली है। सो ऑप्शन आपका आ जाएगा डी, ठीक है। मैं आपको अभी एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि सभी लोग इस कैरेक्टर्स को अच्छे से याद कर लो कि कौन सा डोमिनेंट है कौन सा नहीं है मेरे दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, which is the most common mechanism of genetic variation in the population of sexually reproducing organism. Simple question मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं। जस्ट सपोज, जस्ट सपोज कि यहाँ पर कोई है जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, क्या करता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, तो उसके अंदर जेनेटिक वेरिएशन किसकी वजह आ सकते हैं, जल्दी से प्लीज अच्छे से देखना। बहुत बढ़िया, मुझे लगा था कि यार, मुझे लगा था कि यार आप बहुत अच्छे से आ, इस क्वेश्चन को मिस्टेक कर दोगे, मुझे लगा था कि आप मिस्टेक कर दोगे, but just proud of you यार, प्राउड ऑफ यू, रिकॉम्बिनेशन की वजह से। Just look at here, let me tell you, यहाँ पर जस्ट सपोज मेरे पापा है, यहाँ पर मेरी मम्मी है, ठीक है। हाँ, उन्होंने रिप्रोडक्शन किया था, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ था आप कह सकते हो, बट मैं ना टोटली हंड्रेड परसेंट मेरे पापा की तरह दिखता हूँ, ना हंड्रेड परसेंट मैं मेरे मम्मी की तरह दिखता हूँ, ठीक है। तो एक सिंपल सी चीज देखना मेरे दोस्तों, क्या है वहां पर रिकॉम्बिनेशन हुआ था उनके जेनेटिक्स के बीच में। क्यों? क्योंकि मेरे मम्मी के अंदर भी गैमेट्स की फॉर्मेशन हुई थी, मेरे पापा के अंदर भी हुई थी, दैट्स वाई रिकॉम्बिनेशन की वजह से मैं बना हूं। तो जेनेटिक वेरिएशन आता है, यही मुझे सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा के देता है। Very good. Next question, a technique of micro propagation, chances of incorrect करने के बहुत ज्यादा है। जल्दी से जल्दी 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 इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो मेरे दोस्तों, गलत करने के चांसेस बहुत ज्यादा है। ओके, पूजा ने कहा, एंड मोस्ट ऑफ द बच्चे जो है लाइक कौन है, आस्था है, गौरी है, ज्योत्सना है वगैरह बी चूज कर रहे। Okay, let me tell you, उसका आंसर बी है, सोमैटिक एम्ब्रियोजेनेसिस है। Somatic embryogenesis is the correct answer. But मुझे एक चीज बता दो, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन क्यों नहीं? बेटा थोड़ा सा दिमाग लगा दो, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? नहीं, यहाँ पर ऑप्शन बी आ जाएगा, सोमैटिक एम्ब्रियोजेनेसिस होने वाला है, क्योंकि माइक्रो प्रोपेगेशन के थ्रू हम आ, क्या बना सकते हैं, एम्ब्रियोज को बना सकते हैं, ठीक है, नए प्लांट्स को, नई सेल्स को बना सकते हैं, तो इसका ऑप्शन बी आ जाएगा। थोड़ा सा दिमाग लगा लो, आपको इसका आंसर आता है कि सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन क्यों नहीं है। सेग्रीगेशन नहीं, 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 उसका वो नहीं, रीजन नहीं होने वाला। तो movement of gene from one linkage group to the another, उसे आप क्या कहोगे? जीन की मूवमेंट मेरे दोस्तों, ठीक है, आपके पास जीन्स है, मल्टीपल जीन्स है, उसकी मूवमेंट्स भी होती है लिंकेज ग्रुप के थ्रू। तो एक लिंकेज ग्रुप से अनादर के पास जो आपकी मूवमेंट्स होती है उसे क्या कहोगे? इन्वर्जन, डुप्लीकेशन, ट्रांसलोकेशन या उसे क्रॉसिंग ओवर कहोगे? वेरी गुड, उसे आप कहोगे ट्रांसलोकेशन, अपना हिलना डुलना मेरे दोस्तों, ठीक है। वो क्या करेगा, एक लिंकेज ग्रुप से दूसरे लिंकेज ग्रुप तक चला जाएगा। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, मल्टीपल एलील्स किसके अंदर प्रेजेंट होते हैं या तो कैसे प्रेजेंट होते हैं? मल्टीपल एलील्स का आप एक एग्जाम्पल बता सकते हो मेरे दोस्तों कमेंट सेक्शन के बीच में, मुझे बहुत ज्यादा खुशी हो जाएगी। जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी, मल्टीपल अलील्स किसके बीच में प्रेजेंट होते, कैसे होते? ऑन डिफरेंट क्रोमोसोम्स, ठीक है, at different loci on the same chromosomes, at the same locus of the chromosome, और उसी के साथ ऑन नॉन सिस्टर क्रोमैटिड्स। बहुत बढ़िया, at the same locus on the chromosome. Locus को आप साइट की तरह भी कंसीडर कर सकते हो, ठीक है, लोकस को साइट की तरह भी कंसीडर कर सकते हो। So option C is the correct answer. Multiple alleles का ABO blood group system, very good, ABO blood grouping system, ठीक है, कैसे? आई ए हो जाएगा, आई बी हो जाएगा, आई नॉट, ये सभी इसके अंदर होने वाले हैं। वेरी गुड, तो ऑप्शन आपका C is the correct answer, option C is the correct answer. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, which body of the government of India regulates genetic modified of the research centre of you कह सकते हो, ठीक है, safety of introducing genetically modified organisms for public services. एक सिंपल चीज देखना मेरे दोस्तों, क्या एक सिंपल सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है, अगर आप कोई भी जेनेटिक मॉडिफिकेशन कराओगे, कभी एक पागल कोई अपने आप को साइंटिस्ट समझने वाले मेरे जैसे लोग हो सकते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है, वो क्या कर देंगे, घर बैठ के क्या कर देंगे कि रिसर्च कर देंगे, एक कोई भी रिसर्च कर देंगे, म्यूटेशन कर देंगे, कोई भी कर देंगे, बट कोई ना कोई चीज जेनेटिकली मॉडिफाइड बना देंगे, बट उसकी वजह से हमारी इस पूरी दुनिया को खतरा हो सकता है। कैसे? अगर उसने कोई ऐसी ऐसी चीज बना दी तो क्या हो जाएगा, कोई वायरस वगैरह बना दिया तो <clears throat> नहीं हो जाएगा ना। तो इसके लिए उसे कंट्रोल करने के लिए या तो हर एक चीज को रिस्पॉन्सिबिलिटी देने के लिए हमारे यहाँ पर जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल और द अप्रिशियल कमेटी होती है मेरे दोस्तों, ठीक है, जो कि एक वैलिडिटी मतलब देखती है कि यार कब तक रिसर्च करना चाहिए, कैसे रिसर्च करना चाहिए, अगर रिसर्च करनी है तो कौन से कौन से रिस्ट्रिक्शन होने चाहिए, सभी चीजें इसके बीच में करती है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, in BT cotton the BT toxin present in the plant tissue as the protoxin, ठीक है, और प्रोटोटॉक्सिन भी आप कह सकते हो, ठीक है, is converted into the active toxin. एक सिंपल सी चीज देखना मेरे दोस्तों, भैया आप साइंटिस्ट है तो हो, मतलब आप साइंटिस्ट हो, बस आपका नाम नहीं आया यार, तेरे को पता है मेरी पब्लिसिटी करना मेरे को पसंद नहीं है, ठीक है, नहीं तो यार आपके हर एक पन्ने पर मेरा नाम आ जाता है, ठीक है, मतलब थोड़ी सी वहां पर चार पांच गालियां भी लिखी होती, स्टिल नाम तो आ जाता है, ठीक है। एक सिंपल सी चीज है मेरे दोस्तों, आपका जो बीटी होता है उसके अंदर जो टॉक्सिन प्रेजेंट होता है ना, उसे खुद को नहीं मारता। रीजन क्या है? क्योंकि वो प्रोटॉक्सिन होता है, इनएक्टिव फॉर्म में होता है। बट जब बेचारा आपका इंसेक्ट उसे खा देगा, जब इंसेक्ट उसे खाएगा तो इंसेक्ट के पेट के बीच में वो आपका प्रोटोटॉक्सिन चला जाता है। वहां पर होती है अल्कलाइन पीएच, अल्कलाइन पीएच पर वो आपका हो जाता है एक्टिव फॉर्म के अंदर कन्वर्ट, और बेचारा तड़प तड़प के मर जाता है इंसेक्ट। क्यों? क्योंकि वहां पर स्वेलिंग होती है, पोर्स का जनरेशन वहां पर होने वाली है। Thank you happy, thank you. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, the crops engineered for engine engineered for glyphosate are resistant और टॉलरेंट टू। आपको लगेगा कि यार आपका आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चन है, but let me tell you आपका आउट ऑफ एनसीईआरटी क्वेश्चन नहीं है मेरे दोस्तों, ये आपका एनसीईआरटी से बिलोंग करने ही वाला क्वेश्चन है, पीवाईक्यू से बिलोंग करता है, ठीक है।
2014 में पूछा गया था, 2015 में भी पूछा गया था आई थिंक सो, ठीक है। यस यस, बहुत बढ़िया। तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगा कि आपके जो हर्बिसाइड्स होते हैं, जस्ट सपोज कि आप ना, अ, क्या कहे, खेत, खेती बाड़ी कर रहे हो, जस्ट सपोज कि आपको खेती बाड़ी करना बहुत पसंद है, आप खेती बाड़ी कर रहे हो, तो आप क्या करोगे, इंसेक्टिसाइड्स हर्बिसाइड्स वगैरह डालोगे ना उसके ऊपर। तो जब आप उसके ऊपर हर्बिसाइड्स वगैरह डालोगे ना, तो हो सकता है कि वही हर्बिसाइड्स आपके फूड के थ्रू, आपने जो सब्जी वगैरह लगाई थी खेत के अंदर, उसके अंदर आपके अंदर चले जाए, ठीक है, या तो फूड साइकिल के अंदर चले जाए, वहां पर होगा बायो मैग्निफिकेशन। और आपको पता है कि बायो मैग्निफिकेशन वाली जो चीजें होती है ना, वो डिग्रेड नहीं होती है। तो अगर वो डिग्रेड नहीं होगा तो उसकी वजह से हमें हार्म हो सकता है। तो उसकी वजह से हमें ग्लाइकोफॉस्फेट की रिगार्डिंग हमने रेजिस्टेंट टॉलरेंट वगैरह बना दिए। अरे चतरा लेट इट भी बेटा, एंजॉय करो यार चतरा, एंजॉय इट, ऐसे कोई चीजें नहीं होती, ठीक है। अरे यार एक चीज देखो, लिखा लिखा लिखा, जस्ट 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 एंजॉय कर दो यार, ठीक है। आपको एक चीज पता है, जब आप, अ, कोई चीजें बहुत बुरा करते हो ना जिंदगी में, तो आपको देखने वाला कोई नहीं होता, बट अगर एक चीज अच्छी करने अच्छी करके देखो, आपके पीछे हजार लोग उठ जाएंगे, और वो हजार लोग उठना ही आपके एक सक्सेस की क्या होती है, मतलब एक शो होता है, एक एविडेंस होता है। तो लेट इट बी यार, फोकस करो, एंजॉय करो, एक स्माइल रखो, ठीक है। एक स्माइल सबको किल कर सकती है यार, बाकी कुछ नहीं होता। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, DNA is not present in, जल्दी से, DNA is not present in, DNA is not present in, जल्दी से, सिंपल क्वेश्चन है मेरे दोस्तों। क्लोरोप्लास्ट हो जाएगा, राइबोसोम्स होते हैं, न्यूक्लियस होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। आपको एक सिंपल सी चीज बताया मेरे दोस्तों कि आपका जो क्लोरोप्लास्ट होता है या तो आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ये डबल मेम्ब्रेन होता है, बट इसके पास खुद का डीएनए भी होता है मेरे दोस्तों। क्यों? क्योंकि इसके हम कहते हैं सेमी ऑटोनोमस मेरे दोस्तों, ठीक है। न्यूक्लियस के अंदर तो ऑब्वियसली डीएनए होगा ही, ठीक है। तो एक सिंपल सी चीज है, जो आपका राइबोसोम होता है मेरे दोस्तों, वो आपका थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, तो राइबोसोम के पास खुद का डीएनए नहीं प्रेजेंट होता है। Yes, so option B is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने है, जो द फॉलोइंग एनहांसेस और इंड्यूसेस फ्यूजन ऑफ प्रोटोप्लास्ट। एक सिंपल सी चीज देखना क्या है, आपका जो प्रोटोप्लास्ट होता है मेरे दोस्तों, आपने एक चीज देखी होगी, प्रोटोप्लाज्मिक फ्यूजन हमने क्या था, हमने पोमैटो बनाया था, ठीक है। पोमैटो बनाया तो बहुत बढ़िया था, बट जो हमें चीज उसके अंदर चाहिए थी वो हमें नहीं मिली। तो चीजें हमें जो नहीं मिली थी मेरे दोस्तों, जिसकी वजह से हमारा फेल्योर हो गया। बट प्रोटोप्लास्ट मतलब क्या होता है, विदाउट सेल वॉल अगर कोई सेल को आप मिक्स करा रहे हो, उसे हम कहते हैं प्रोटोप्लाज्मिक फ्यूजन, उसे आप कहते हो मेरे दोस्तों प्रोटोप्लास्ट, उसे हम क्या कहते हैं प्रोटोप्लास्ट। तो यहाँ पर आता है आपका PEP, that is the polyethylene glycol, और उसी के साथ सोडियम नाइट्रेट। ये चीजें होती है मेरे दोस्तों, सेल वॉल डिग्रेड भी करती है और प्रोटोप्लास्ट को फ्यूज भी करा देगी। तो इसके अंदर हम टू डिफरेंट सेल्स को भी क्या करा सकते हैं, मिला सकते हैं, ठीक है। ये बंधन तो प्यार का बंधन है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या बनाया था, हमने पोमैटो बनाया था। So option B is the correct answer. जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, बहुत बढ़िया।
ओके, ये थोड़ा सा आउट ऑफ एनसीईआरटी, ये थोड़ा सा ज्यादा नहीं है, ठीक है। द यूएन, ठीक है, ये आपका मैंने मैं बताता हूँ, ये U N F triple C ने किया था। UN conference of parties on the climate change in the year 2011 was held in, मतलब मैंने किसके किया था क्लाइमेट चेंज के रिगार्डिंग। आपको एक चीज़ पता है कि अगर ऐसा ही हमारा आ, क्या होता है, टेम्परेचर वगैरह बढ़ना स्टार्ट हो गया, इतना ही ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ता रहा तो हमारा जो बर्फीला जो रीजन है ना वो पिघल जाएगा, ठीक है, और उसकी वजह से ना क्या हो जाएगा कि सब जगह पर ओशंस के अंदर वगैरह ज़्यादा पानी हो जाएगा। तो उसका आंसर होने वाला है दोस्तों आपका साउथ अफ्रीका। तो 2011 में साउथ अफ्रीका के अंदर यूएन कॉन्फ्रेंस किया था क्लाइमेट चेंज के ऊपर। अगर ये चीज़ याद कर सकते हो ना तो श्योरली याद करना, क्योंकि यस neet में पूछा जा सकता है, यस चांसेस तो बहुत ही ज्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, vertical distribution of different species occupying different levels in a biotic community. जल्दी से बायोटिक कम्युनिटी को कौन से सिंबल से डिनोट कर सकते हैं हम, कौन से सिंबल से डिनोट कर सकते हैं? A B C D F G H, कुछ जल्दी से। Vertical distribution of different species होती है, उसे हम क्या कहते हैं? वेरी गुड, बहुत ज़्यादा सिंपल चीज़ है, डायरेक्टली एनसीईआरटी से पूछा था। किससे डिनोट कर सकते हो? बायोटिक, बायोटिक कम्युनिटी को या तो पोटेंशियल को मैं आर से डिनोट कर सकता हूँ ना, ठीक है। वैसे तो बायोटिक पोटेंशियल के लिए करते हैं, बट वैसे मैं कम्युनिटी को भी लगा सकता हूँ, ठीक है, आर, आर सिलेक्टेड स्पेसीज भी कह सकता हूँ। तो उसके अंदर आपका stratification is the correct answer, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, in which of the following both pairs have correct combination. Nanda पार, ठीक है, स्टूडेंट्स को कुछ मत कहो, ठीक है, मैंने यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है, अगर मैं कोई यहाँ पर लीगल एक्शन लूंगा ना, ठीक है, तो कुछ समय नहीं लगेगा। आप neet एस्पिरेंट हो, neet एस्पिरेंट की तरह रहो, ठीक है, neet एस्पिरेंट की तरह ही रहो। अगर मैं लीगल एक्शन लूंगा ना तो बहुत अच्छा नहीं होगा। ये लास्ट वार्निंग है, अभी तक मैंने कुछ नहीं कहा था। स्टूडेंट को मत कुछ कहना प्लीज, वो अच्छे से पढ़ाई करने को आए उसे पढ़ाई करने दो please, this is the last warning, इसके आगे कुछ नहीं होगा। Next question, in which of the following both pairs have correct combination. जल्दी से करेक्ट कॉम्बिनेशन, इन सितु मतलब क्या होता है? ऑन साइट, मतलब वो जहां पर जिंदा रह रहा है ना वहां पर हम उसे क्या करेंगे, प्रिजर्व करेंगे, अच्छा ये चीज कर देंगे, क्या करेंगे कि उसे अच्छा सा हैबिटेट प्रोड्यूस करेंगे, अच्छी अच्छी चीजें देंगे, ठीक है। तो एक सिंपल सी चीज होती है मेरे दोस्तों, इसके अंदर आ जाएगा कि नेशनल पार्क एक सितु आपका इसके बीच में हो जाएगा मेरे दोस्तों, किसके, इन सितु के बीच में नेशनल पार्क आ जाएगा मेरे दोस्तों, और एक सीतु के बीच में आपका आने वाला है बोटेनिकल गार्डन। क्यों? क्योंकि बोटेनिकल गार्डन आपका ऑफ साइट होने वाला है। क्या हो जाएगा आपका? ऑफ साइट हो जाएगा। So option A is the correct answer, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, सेकेंडरी सक्सेशन कहां पर होगा? सक्सेशन मतलब हम एक चीज पकड़ सकते हैं कि थोड़ा सा प्रेडिक्टेबल चेंज हो जाएगा, मतलब क्या, जहां पर कुछ भी नहीं था, ठीक है, मतलब आ, कोई पॉपुलेशन नहीं थी, कोई कम्युनिटी नहीं थी, जहां पर आपका आ, मतलब ज्यादा स्पेसीज वगैरह नहीं थी, वहां पर स्पेसीज बनना। तो सक्सेशन दो टाइप का हो सकता है, प्राइमरी सक्सेशन, दूसरा आ जाएगा आपका सेकेंडरी सक्सेशन मेरे दोस्तों। तो प्राइमरी सक्सेशन कहां पर होता है? एक सिंपल सी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है मेरे दोस्तों, जहां पर आपका पहले कुछ भी आपका एनवायरनमेंट वगैरह नहीं था, ठीक है, लाइक आपका, अ, जो लावा वगैरह कूल हो जाता है वहां पर, ठीक है, बेयर रॉक वगैरह। एंड सेकेंडरी वहां पर होता है लाइक डिग्रेडेड फॉरेस्ट हो सकता है जहां पर कोई फ्लड वगैरह आ चुका है। तो यहाँ पर सेकेंडरी सक्सेशन जो होता है वो डिग्रेडेड फॉरेस्ट पर हो जाएगा एंड ये जो होता है उसका रेट थोड़ा सा ज्यादा होता है, थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा होता है। रीजन क्या है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर पहले से सॉइल वगैरह प्रेजेंट होती है, पहले ही ऑर्गेनिक मटेरियल्स प्रेजेंट होते हैं, दैट्स वाई डिग्रेडेड फॉरेस्ट पर सॉइल होने की वजह से सेकेंडरी सक्सेशन का रेट ज्यादा होता है। बहुत बढ़िया। और प्राइमरी सक्सेशन के अंदर आपके लाइकेंस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, the mass of living material at the trophic level at a particular time, उसे आप क्या कहोगे? The mass of living material at a trophic level at a particular time क्या कहोगे मेरे दोस्तों? सिंपल चीज है मेरे दोस्तों, लिविंग मटेरियल दिया है तो आपको यहाँ पर ऑर्गेनिक को कंसीडर करना है। क्या करना है? ऑर्गेनिक मटेरियल को कंसीडर करना है। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल चीज होती है, अगर किसी भी ट्रॉपिक लेवल पर बस लिविंग मटेरियल को देखोगे तो उसे हम कहेंगे स्टैंडिंग क्रॉप। बहुत बढ़िया, उसे हम क्या कहेंगे? Standing crop. Most of the बच्चों का आंसर स्टैंडिंग क्रॉप ही था, option D is the correct answer. Almost सभी बच्चों का आंसर करेक्ट है, ठीक है, बहुत बढ़िया। स्टैंडिंग स्टेट किसे कहेंगे? स्टैंडिंग स्टेट तो जिसके अंदर हम इनऑर्गेनिक मटेरियल को देखते हैं, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस को देखोगे, जैसे कि आपके एलिमेंट्स वगैरह आ जाएंगे, ठीक है, जो कि हमारे मिट्टी में हो सकते हैं, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग के बीच में, वेरी गुड पूजा, उसे हम स्टैंडिंग स्टेट कहेंगे। बट क्रॉप कौन सा होता है? क्रॉप मतलब आपका लिविंग मटेरियल। बहुत बढ़िया। So option 4 is the correct answer for this question. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, in an ecosystem the rate of production of organic material during photosynthesis. Question के अंदर एक गौर करने वाली चीज है कि यहां पर आपका ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस दिया है। क्या दिया है? ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस दिया है। तो फोटोसिंथेसिस के वक्त जो भी आपका, अ, प्रोड्यूसर होगा, यहाँ पर हम क्या कंसिडर करेंगे? प्लांट्स को कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो जो भी आपके प्रोड्यूसर्स होते हैं मेरे दोस्तों, क्या करेंगे? फोटोसिंथेसिस करेंगे, तो बनाते हैं आपका GPP, that is the gross primary product, ठीक है। तो एक चीज देखना, सिंपल चीज है, प्लांट है तो खुद से इतना ज्यादा काम कर रहा है, इतना ज्यादा प्रोडक्शन कर रहा है, तो खुद से रेस्पिरेशन भी करेगा। तो जीपीपी में से आप जब ही आर निकाल दोगे रेस्पिरेशन लॉसेस, तब आपका बन जाएगा NPP, that is the net primary productivity. और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी आपका अवेलेबल होता है कंज्यूमर्स के लिए, ठीक है। तो इसका आंसर सिंपली आने वाला है मेरे दोस्तों option B is the correct answer. In ecosystem जब भी आपका कोई प्लांट मेरे दोस्तों क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है, तो क्या बनाता है मेरे दोस्तों? ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्ट बनाता है। वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने। Okay Ayushi, okay, figure based वगैरह questions, assertion, reason type of the question and the reasoning based question भी हम सॉल्व करा के ले लेंगे, ठीक है। उसके लिए एक स्पेशल सा एक अलग सा भी सेशन हम रख सकते हैं, ठीक है। Which of the following characteristics is mainly responsible for diversification of insects on the land. एक चीज देखना, इंसेक्ट मतलब क्या होने वाला है मेरे दोस्तों? इंसेक्ट मतलब ही आपका अर्थ्रोपोडा होने वाला है।
तो आपको एक सिंपल सी चीज पता है मेरे दोस्तों कि अर्थ्रोपोडा का नंबर कितना ज्यादा है। इवन टू थर्ड स्पेसीज जो है हमारी एनिमल्स की, उसमें अर्थ्रोपोडा ही ज्यादा है। तो एक सिंपल सा रीजन, आप एक सिंपल सा रीजन देख लेना ये श्रेणी, ये क्या होता है, उनके पास एक प्रोटेक्टिव कवरिंग कह सकते हो, एक्सोस्केलेटन। इनके पास सेल वॉल नहीं है मेरे दोस्तों, सेल वॉल नहीं है, क्योंकि सेल वॉल एनिमल्स के पास नहीं होता है। इनके पास एक्सोस्केलेटन है जो कि काइथिन का बना होता है, ठीक है, जो कि बहुत ज्यादा मजबूत होता है। ये दीवार तो टूटेगी ही नहीं, अंबुजा सीमेंट आप कह सकते हो, ठीक है। तो ये, ये जो दोस्तों होता है मेरे दोस्तों, क्या होता है, ये थोड़ा सा हार्ड होने की वजह से, हार्ड नहीं कह सकते उसे, बट प्रोटेक्टिव होने की वजह से ये आपके इंसेक्ट्स दुनिया में इतना ज्यादा फैल चुके हैं, ठीक है। So option three is the correct answer, very good. Yes, next question आपकी स्क्रीन के सामने, थोड़ा सा स्पीड पकड़ेंगे क्वेश्चन को, मैं थोड़ा सा जूम करता हूं ताकि आप इसे अच्छे से देख सको, जल्दी से देख लो अच्छे से। Which of the following represents the correct combination without any exception? Correct combination पूछा है। Mammary gland, hair on the body, pinnae, two pairs of the limbs Mammalia के अंदर प्रेजेंट है मेरे दोस्तों। ओके यस आयुष, उसके लिए कर लेंगे, ठीक है बात, उसके लिए अलग से बात कर लेंगे। माउथ वेंट्रल गिल्स दिया है, ठीक है, यहाँ पर गिल्स होना चाहिए, ठीक है। विदाउट ओपरक्यूलम, यहाँ पर आपका आ जाएगा मेरे दोस्तों skin with placoid scales, persistent notochord, chondrocytes, ठीक है। Sucking and the circular mouth, jaws absent, integument without scales, paired appendages, Cyclostomata, ठीक है। एक सिंपल सी चीज देखना, विदाउट एनी एक्सेप्शन पूछा है। आपको एक सिंपल सी बात बताना चाहूंगा कि आपका जो मैमलिया होने वाला है मेरे दोस्तों, ठीक है, क्लास, इसके बीच में मैमरी ग्लैंड्स होती है, हेयर ऑन द बॉडी होते हैं, पिन्ना भी हो सकता है, मोस्ट ऑफ द केसेस में होते हैं, two pairs of the limbs भी ये करेक्ट ही होने वाला है, ठीक है। बट इसके अंदर मुझे देखना पड़ेगा कि एक्सेप्शन कौन सा है और इसके अंदर मुझे एक्सेप्शन देखना पड़ेगा। तो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा साइड में रखता हूं, इसमें एक बार रिव्यू करके बता दूंगा। वैसे तो ऑप्शन सी ही लग रहा है मेरे को, ठीक है, बट एक बार मुझे देखना पड़ेगा कि इसके अंदर कोई कोई मैचिंग वगैरह है या नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, इसका आंसर कोई अभी तो मत कंसिडर करना, ठीक है। Which of the following is not a oviparous, sorry viviparous पूछा है, कौन सा वीवीपैरस नहीं है, तो ओवीपैरस हो सकता है, और इसका दूसरा नाम भी आप बता सकते हो दोस्तों, फ्लाइंग फॉक्स मतलब बैट, एलिफेंट, प्लेटिपस और वेल। तो आपको एक सिंपल सी चीज पता होगी मेरे दोस्तों कि प्लेटिपस एक एग्जाम्पल जो है मेरे दोस्तों, एक एक्सेप्शन होने वाला है इस चीज के लिए। इसका नाम ऑर्नाइथस होने वाला है, ठीक है। ऑर्नाइथस वैसे तो पूरा बहुत बड़ा नाम है, स्टिल इसे ऑर्नाइथस हम शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। तो जो प्लेटिपस होता है मेरे दोस्तों एक एक्सेप्शन है, या आपका ओवीपैरस होता है, अंडे देता है मेरे दोस्तों। क्या करता है, एग्स के थ्रू ये अपना रिप्रोडक्शन, मतलब रिप्रोडक्शन नहीं कह सकते बट प्रोजेनिस को हो जाएगा। Yes, ornithorhynchus, very good happy, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, अरिथ्रोपोएसिस कहां पर स्टार्ट होगा? ये क्वेश्चन सच में मुझे ना आज तक बहुत ही बार ना बहुत ही बार कंफ्यूज किया है। रीजन क्या आप देख सकते हो, जब हम अर्ली स्टेज में थे, मतलब जब हम बन रहे थे, जस्ट आप पता कर सकते हो कि यार हम हमारी जब फॉर्मेशन हो रही थी तब हमारे अंदर ऐसी कौन सी चीज होती है जो कि आरबीसी की फॉर्मेशन करा सकती है। क्या आपको लगता है वो वो क्या चीज होती है, कोई बता सकता है?
कोई बता सकते हैं उसका रीजन? उसके बाद हमें स्प्लीन का भी रेफरेंस दिया है, ठीक है, स्प्लीन का भी रेफरेंस दिया है। जे जे सेल्स ऑफ द किडनीज मेरे दोस्तों वो हेल्प कराती है, स्टार्ट पूछा है, नहीं किडनीज तो नहीं आएगा, लिवर भी इसके बीच में नहीं आता है, रेड बोन मैरो ही आपको आंसर में चूज करना है क्योंकि एनटी आपका यही आंसर सजेस्ट करता है। सो ऑप्शन डी ही करेक्ट होने वाला है, ठीक है। बट यहाँ पर आपको नहीं पूछा है कि रेफरेंस में कि आपको किस स्टेज में स्टार्ट होगा, कुछ होगा, बस स्टार्ट इन पूछा है, तो रेड बोन मैरो ही आपका होना चाहिए। Very good, yolk sac in the embryo stage, embryo stage is the correct answer. वैसे तो देखना कि हमारे अंदर एक योक सैक जो होता है ना उसका कोई ज्यादा फंक्शन नहीं होगा, क्योंकि हमारे अंदर तो जो न्यूट्रिशन होता है वो हमें मम्मी से मिलता है प्लासेंटा के थ्रू, बट स्टिल जो हमारी आरबीसी की वगैरह फॉर्मेशन होती है ना एरिथ्रोपोइसिस, वो आपका योक सैक के थ्रू होगा। तो ऐसा मत समझना मेरे दोस्तों कि हमारे अंदर योक सैक है जो कि आपका कोई फंक्शन नहीं है, उसका फंक्शन है, स्टिल न्यूट्रिशन हमें प्लासेंटा के थ्रू मिलेगा, मम्मी के थ्रू, ठीक है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, the terga, sterna and the pleura of cockroach body are joined by. जल्दी से आपका जो टर्गा होने वाला है मेरे दोस्तों, स्टर्ना होने वाला है, और जो प्लूरा होता है कॉकरोच बॉडी का वो किससे ज्वाइन किया जाता है? एक छोटी सी मेम्ब्रेन होती है बट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यस पूजा जल्दी से, कौन सा है? वेरी गुड भूषण, बहुत बढ़िया, जल्दी से, लेट हो गया एल टी प्लस यार, कैसे यार, थोड़ा सा जल्दी आया करो। अर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन आपका आ जाएगा, ठीक है। अभी से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। टर्गा, स्टर्ना और प्लूरा इससे आपके ज्वाइन किए जाते हैं। एनसीईआरटी की एज इट इज लाइन है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, nuclear envelope is a derivative of. This question is one of my favourite question as well as the important question. इसका डेरिवेटिव पूछा है। न्यूक्लियर एनवेलप होता है मेरे दोस्तों, न्यूक्लियस को एनवेलप करेगा, जुप जुप जुप, उसके ऊपर मॉडिफिकेशंस होते हैं। एक तो मॉडिफिकेशन होता है जिसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट नहीं होते, उसे हम कहते हैं smooth endoplasmic reticulum, and yes उसका ही डेरिवेटिव होता है, रफ का नहीं होता है। नहीं नहीं नहीं, रफ का नहीं, रफ का नहीं हो जाएगा ना, ठीक है, रफ का कैसे हो जाएगा? रफ का होता है क्या? रफ का होता है क्या? Okay let me let me एक बार चेक करने दो मुझे, let me check. Okay rough तो तब हो जाएगा ना जब उसके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। रफ तो तब हो जाएगा ना जिसके ऊपर, जब उसके ऊपर राइबोसोम्स प्रेजेंट होंगे। ओके ऐसा होता है क्या? ओके तो मोस्ट मतलब स्टूडेंट्स का आंसर आ रहा है ऑप्शन डी, ठीक है। एंड मैं भी इसके रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा श्योर नहीं हूँ, ठीक है। रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है क्या? कैसे मैं को मैंने मेरे को एक बार ऐसे क्रॉस चेक करने दो, ठीक है। तो ऑप्शन स्टूडेंट्स के अकॉर्डिंग डी की तरफ जाएँगे एंड मैं इसके बीच में कंफ्यूज था, तो इस क्वेश्चन को मैं टेलीग्राम पर डाल दूँगा, ठीक है, टेलीग्राम पर रिव्यू करके डाल दूँगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। Yes yes, rough endoplasmic reticulum ही होगा, यस सभी लोग कह रहे तो आर ई आर ही होने वाला है, ठीक है। स्टिल मैं एक बार चेक कर लूँगा, ठीक है। यस चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, यस हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। नहीं ये आंसर हो सकता है, ठीक है, बट मैं रिस्क नहीं ले सकता ना, ठीक है, क्योंकि आप वैसे कह दो कि बट अगर मैं कुछ गलती से गलत कर दूँगा तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं होने देना हमें। ओके ऑप्शन डी, बट इस बार चेक कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, साइटोक्रोम्स कहाँ पर फाइंड किए जाएँगे? जल्दी से साइटोक्रोम्स, जल्दी से।
साइटोक्रोम्स जल्दी से। ओके श्रेणी, जल्दी जल्दी जल्दी। साइटोक्रोम्स आपके कहाँ पर मिलेंगे मेरे दोस्तों? Matrix of mitochondria, outer wall of mitochondria, cristae of mitochondria और उसी के साथ या लाइसोसोम्स। साइटोक्रोम्स पे साइटोक्रोम्स नहीं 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 नहीं, ऑप्शन ए कैसे होगा? मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में क्या करेंगे मेरे दोस्तों? मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया होगा, श्योर। ओके, साइटोक्रोम्स का फंक्शन क्या होता है? <clears throat> जल्दी जल्दी जल्दी। मैट्रिक्स ऑफ, ओके, साइटोक्रोम्स का फंक्शन क्या होने वाला है इस जगह पर? या जल्दी से, क्या फंक्शन होने वाला है उनका? साइटोक्रोम्स का फंक्शन क्या होने वाला है? साइटोक्रोम अगर ए हो जाए, बी सी वन, कौन कौन सा भी हो जाए, उसका फंक्शन क्या होता है? Use in the ETS, very good. तो ईटीएस कहाँ पर एक्टिव होगा? मैट्रिक्स में होगा या क्रिस्टे ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में होगा? जल्दी से चूज कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन चूज करना आराम से हो जाएगा। Use as the electron carrier, electron transport chain के अंदर ईटीएस साइकिल के अंदर यूज किया जाएगा। आयुष कह रहा है क्रिस्टे और साक्षी कह रही है मैट्रिक्स। थोड़ा सा दिमाग लगा लो, साइटोक्रोम्स का पूछा है, क्या दोनों जगह पर होगे? जल्दी से जल्दी इस क्वेश्चन को ट्राई करो, अच्छे से सॉल्व करो, क्या होने वाला है। Synapsis aligns homologous chromosomes, synthesis of RNA and the protein पूछा है, ठीक है। एक्शन ऑफ एंजाइम रिकॉम्बिनेंस दिया है और उसी के साथ centromeres do not separate but chromatids move toward the opposite poles. जल्दी से क्या होने वाला है इसका आंसर? क्रिस्टे होने वाले हैं। बहुत ज्यादा बच्चे क्रिस्टे भी आंसर कह रहे हैं। ओके, इसका आंसर कर दो, उसको मैं सॉल्व करा के दिखा दूंगा। जूम करना है, ओके, कितना जूम करेंगे अभी? ये बेचारा अपनी लिमिट तक पहुंच चुका है, नहीं हो रहा है जूम, ठीक है। गौरी कह रही आंसर डी हो जाएगा। ओके, आंसर बी कह रही आस्था। जल्दी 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 से ट्राई करो, सॉल्व करो, हो जाएगा। प्रोड्यूसिंग द मैट्रिक्स, बी कह रहे हैं सुधाकर। ओके, ट्राई करो, जल्दी से सॉल्व करो मेरे दोस्तों। ओके, एक चीज़ देखना, एक्शन ऑफ एंजाइम रिकॉम्बिनेंस कब हो जाएगा? आप एक सिंपल सी चीज़ देख सकते हो, ये कहाँ पर हो जाएगा? आपके पैकेजिंग के बीच में। तो ऑब्वियसली बात है कि आपका सी का तो फाइव होना चाहिए था, तो ए ऑप्शन तो नहीं होने वाला। तो जिन बच्चों ने भी ये कहा था वो उनका इनकरेक्ट होने वाला है। यस, तो आपको एक सिंपल सी चीज़ पता है कि सिनेप्सिस अलायंस जो होने वाला है जाइगोटिन, तो option B is the correct answer. बहुत बढ़िया, option B is the correct answer. Next question आपकी स्क्रीन के सामने, यस बी होने वाला है। A somatic cell that has just completed S phase of the its cell cycle as compared to the gamete of the same species, उसके अंदर क्या होने वाला है? जल्दी से क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व कर लो। एक सोमैटिक सेल है जिसने अभी बस एस फेज को कंप्लीट किया है, तो उसके गैमेट के कंपैरिजन में उसके अंदर कितने चीजें होने वाली है, कितने आ, क्या होने वाले हैं, आप कह सकते हो कि डीएनए बताना और क्रोमोसोम बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी बता दो।
ओके, बहुत बढ़िया, proud of you, proud of you. बहुत आसानी से गलत हो गए आप, ठीक है, बहुत आसानी से गलत हो गए आप। आपको थोड़ा सा पढ़ने में कुछ दिक्कत है क्या मेरे दोस्तों? क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लो। We as compare to the gamete of the same species, gamete होते हैं हैप्लॉइड, गैमेट यूनिवर्सली हैप्लॉइड ही होते हैं मेरे दोस्तों। तो थोड़ा सा दिमाग लगा देते तो यहाँ पर आपको हैप्लॉइड दिया है तो twice the number of chromosomes हो जाएगा, क्योंकि ये हैप्लॉइड हो जाएगा तो आपकी नॉर्मली कंप्लीट ये सेल डिप्लॉइड हो जाएगी, और फोर नंबर ऑफ द आपका डीएनए हो जाएगा क्योंकि इसने ये स्पेस को कंप्लीट किया है, मतलब ये फोर सी का इसके बीच में कंटेंट होने वाला था। So option C is the correct answer. इसके बीच में कोई कंफ्यूजन नहीं है ना? कंफ्यूजन तो कोई नहीं है ना? क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा सिंपल था मेरे दोस्तों, बहुत ही ज्यादा, बट आपने पढ़ा नहीं, ऐसी छोटी सी माइनर सी मिस्टेक्स neet में मत करना प्लीज। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which of the following statement is not correct? Incorrect option choose करना है, इनकरेक्ट ऑप्शन चूज करना है। Brunner's glands are present in the submucosa of stomach and the secrete pepsinogen. Goblet cells are present in the mucosa of intestine, secrete mucus. Oxyntic cells are present in the mucosa of stomach and secrete hydrochloric acid. And acini are present in the pancreas and secrete carboxypeptidase. नहीं मेरे दोस्तों, option is the incorrect option. क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपकी जो ब्रूनस ग्लैंड होती है वो आपके सब म्यूकोसा ऑफ स्टमक के अंदर प्रेजेंट नहीं हो रहे मेरे दोस्तों। ओके गौरी, कोई बात नहीं, उसके हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। ये आपके डिओडिनम के बीच में होने वाली है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो option A is the incorrect option, बहुत बढ़िया। ये क्या करती है? अल्कलाइन फ्लूइड को सिक्रेट करती है, कंटेनिंग एंजाइम, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, गैस्ट्रिक जूस ऑफ इन्फेंट्स के बीच में क्या होता है? इन्फेंट्स का पूछा है मेरे दोस्तों, छोटे छोटे प्यारे से इन्फेंट्स, जल्दी से उनके गैस्ट्रिक जूस में क्या होने वाला है? और मिल्क को डाइजेस्ट करने वाला कौन सा होता है? मिल्क को सबसे पहले डाइजेस्ट करने वाला, ऐसे भी कह सकते हैं, मिल्क को डाइजेस्ट करने वाला, बहुत बड़े happy. Option C is the correct answer. अरे ऑप्शन माल्टेज क्यों डाल दिया? ठीक है, माल्टेज गैस्ट्रिक में कहा था, माल्टेज को गैस्ट्रिक में कहा डाल दिया बेटा, ठीक है। पेप्सिनोजन आ जाएगा, ठीक है, उसी के साथ लाइपेज आ जाएंगे और उसी के साथ रेनिन आ जाएगा। So option C is the correct answer. Maltase को काय को डाल दिया स्टमक के बीच में, गैस्ट्रिक के बीच में। So option C is the correct answer. और रेनिन जो होता है मेरे दोस्तों, स्पेलिंग के ऊपर ध्यान देना, R E double N I N ये होता है आपके स्टमक के बीच में, और R E N I N होता है आपके किडनीज के बीच में। ये चीज को कभी कंफ्यूज मत करना। तो option C is the correct answer, बहुत बढ़िया, यस आज था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, when you hold your breath, Bollywood की मूवीज देखते हो, कोई कोई भी मूवी हो, ठीक है, उसके बीच में कोई तो आता है बेचारा, मुंह के ऊपर एक तकिया रख के चले जाता है, ठीक है। दोपहर को आ जाती है, फिर सुबह आ जाती है सीआईडी, सीआईडी को बहुत बार देखा होगा आपने, ठीक है। तो उसके बीच में मेरे दोस्तों क्या होता है, एक सिंपल सी चीज देखना, तो जब भी आपका ऑक्सीजन का इंटेक आप बीच में रोकोगे, ठीक है, जब आप इंस्पिरेशन रोकोगे तो ऑक्सीजन की वजह से कोई दिक्कत नहीं होती है। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी में ऑक्सीजन को डिटेक्ट करने वाला मैकेनिज्म ही नहीं है ज़्यादा। एओर्टिक आर्टरी वगैरह हो, ठीक है, कैरोटिड आर्टरी वगैरह हो, एओर्टिक आर्च वगैरह हो, ठीक है, या आपका रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर, वो हमारे ऑक्सीजन को डिटेक्ट ही नहीं करता। वो किसको डिटेक्ट करता है? आपके कार्बन डाइऑक्साइड को। क्यों? क्योंकि ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हमारे लिए हार्मफुल होने वाला है। तो इससे एलिमिनेट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जब भी आप सांस लेने को ट्राई करते हो ना, ऐसे करोगे ना, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज वहां पर क्या होने वाली है कि वहां पर आप एलिमिनेट करना चाहते हो कार्बन डाइऑक्साइड को, ना कि आपको ऑक्सीजन चाहिए। ऑक्सीजन नहीं मिलेगा एक दो सेकंड के लिए तो चलेगा, बट कार्बन डाइऑक्साइड को निकालना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, Blood pressure in the mammalian aorta सबसे ज्यादा कब होगा? BP in the mammalian aorta, aorta कब कहां पर खुलता है मेरे दोस्तों? एओर्टा क्या करता है मेरे दोस्तों? एक सिंपल सी चीज है कि ये आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ट्रांसपोर्ट करता है कहां से कहां तक? आपके हार्ट से आप कह सकते हो कि लेफ्ट वेंट्रिकल से आपकी पूरे बॉडी तक। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल सा आंसर इसका होने वाला है। जब भी आपका सिस्टोल होगा लेफ्ट वेंट्रिकल का, ठीक है, उसके बीच में होती है सेमिलर वाल्व्स, तो ये होपर जो ओपन हो जाएगा मेरे दोस्तों, ठीक है, क्या हो जाएगा? ओपन हो जाएगा और उसके अंदर से आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड पूरा इसके अंदर चला जाएगा। तो एओर्टा के अंदर आपका ब्लड प्रेशर सबसे ज्यादा इस कंडीशन के अंदर होने वाला है। So option C is the correct answer, that is the systole of the left ventricle. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है, which of the following is the correct? Correct option को चूज कर लो और जीतो सात करोड़ रुपए जल्दी से। Plasma equals to blood minus lymphocytes. Lymphocytes ने क्या बिगाड़ा था यार कि प्लाज्मा से निकाल दिया, तो इनकरेक्ट है मेरे दोस्तों। सीरम ब्लड प्लस फिब्रिनोजन, यहां पर माइनस करना था, ठीक है, माइनस करना था, सो ऑप्शन ए भी इनकरेक्ट है। Lymph equals to plasma plus RBC plus WBC, आपको पता है मेरे दोस्तों कि आरबीसी बहुत ही रेयर होती है उसके बीच में, तो ये भी इनकरेक्ट है। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा बचा? ब्लड जो होता है, ब्लड के अंदर प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा कितना परसेंट होता है जल्दी बता दो कमेंट सेक्शन के बीच में, I am waiting. RBC होती है, डब्ल्यूबीसी होती है, प्लेटलेट्स होती है। प्लाज्मा कितना परसेंट होता है जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। प्लाज्मा कितना परसेंट होता है भैया? सेवन करोड़। बेटा वो जीत गए ना आप, ठीक है, वो जीत गए। सेवन करोड़ हाथ में ही मिले ऐसा नहीं होता मेरे दोस्तों, ठीक है, फिफ्टी फाइव परसेंट होने वाला है। बहुत बढ़िया यार। देखो सात करोड़, सात करोड़ मेरे लिए ना बहुत बढ़िया अमाउंट है <laughs> एक को देने के लिए भी, तो मैं बस ख्याली पुलाव ही मान सकता हूँ बेटा, हाथ में नहीं दे सकूंगा, ठीक है, सात करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से, रिमूव ऑफ द पीसीटी और the PCTU from the nephron will result in, जल्दी से अगर आप नेफ्रॉन से पीसीटी को निकाल दोगे, कट कर दोगे, बेचारे को जा बोलोगे निकल जा मेरे घर से, तो उसका, उसकी वजह से क्या होगा जल्दी से, पीसीटी को नेफ्रॉन से रिमूव करने के बाद मेरे दोस्तों आपको पता है कि पीसीटी के अंदर क्यूबॉइडल एपिथेलियम होता है, इसके बीच में माइक्रोविलाई होता है, माइक्रोविलाई की वजह से सरफेस एरिया सबसे ज़्यादा होता है। सरफेस एरिया ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर सबसे ज़्यादा रीएब्जॉर्प्शन होता है। तो 70 टू 80 परसेंट रीएब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा तो सुसु की अमाउंट बढ़ेगी, मोर डाइल्यूटेड यूरिन हो जाएगा, मतलब सुसु ज़्यादा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि रीएब्जॉर्प्शन ही नहीं हो पा रहा है। 70 टू 80 परसेंट रीएब्जॉर्प्शन तो बस पीसीटी करा रहा था, तो दैट इज वाई मेरे दोस्तों वहां पर ज्यादा डाइल्यूटेड यूरिन वहां पर प्रोड्यूस होगी, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने है। स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी किसके थ्रू बेस्ट एक्सप्लेन की जा सकती है? स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी, जल्दी से। Sliding filament theory can be best explained as, क्या किया जा सकता है? एनसीईआरटी का क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, एज इट इज एनसीईआरटी की लाइन उन्होंने दी है, ज़्यादा डरना नहीं है, कुछ नहीं है, जल्दी जल्दी जल्दी, इसको मैं पढ़ने को नहीं जाऊंगा, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है, ट्राई करो जल्दी से। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। इसका आंसर आपका होने वाला ऑप्शन सी, कि आपका जो एक्टिन होता है और मायोसिन होता है वो क्या करेगा मेरे दोस्तों कि शॉर्ट करेगा और जस्ट पास करेगा एक दूसरे के ऊपर, ठीक है। क्या करता है? अरे ऑप्शन मैच क्या गया आपका, जस्ट वेट अ सेकेंड, ये और ये सेम दिया है क्या? Actin and myosin filament shorts and slide pitch, अरे ठीक है इसका ओके। एक सिंपल सी चीज देख लो कि इसके अंदर आप कोई भी ऑप्शन मत पकड़ना, ठीक है। Doesn't short, yes yes yes, incorrect question है, क्वेश्चन को आप निकाल सकते हो, आ, इसे निकाल सकते हो, ठीक है, क्वेश्चन को मत करना। Actin myosin filament short and slide pass each other, question option similar है, इसे मत मैच मत करना, ठीक है, इस क्वेश्चन को मैच मत करना है, इनकरेक्ट क्वेश्चन के अंदर डाल दो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने मेरे दोस्तों, यस यस, ग्लेनॉइड कैविटी किसके साथ आर्टिकुलेट करेगी? तब तक इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। I want to small break, एक दस सेकंड दस सेकंड के ब्रेक के बाद मैं आता हूँ, कोई जाएगा नहीं। यस मैं आ गया हूँ मेरे दोस्तों। बाकी क्या चल रहा है आपका, बाकी जिंदगी में कैसे हो सभी लोग? यस, ग्लेनॉइड कैविटी जो होती है मेरे दोस्तों आपकी ह्यूमरस और स्कैपुला के साथ में आर्टिकुलेशन करा देगी, ठीक है। Yes very good. Head of the humerus to the shoulder joint, ये करेक्ट होने वाला है, तो स्कैपुला के साथ करा देगी, so option D is the correct answer. बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, यस हाँ yes Sakshi, next question, which of the following regions of the brain is incorrectly paired with its functions? इसे करेक्ट करके बता दो जल्दी से, इसे करेक्ट करके बता दो मेरे दोस्तों।
ये सर हमेशा करेक्ट करके बता दो, medulla oblongata, homeostatic control, cerebellum language comparison हो जाएगा, corpus callosum communication between the left as well as the right cerebral cortex, ठीक है, कॉर्टाइसिस, और सेरेब्रम दिया है calculation and the contamination. Okay, option B कह रहे हैं मोस्ट ऑफ द बच्चे, बहुत बढ़िया, ठीक है, सेरेब्रम आ जाएगा, बहुत बढ़िया। सेरेबेलम जो आपका होने वाला है मेरे दोस्तों, सेरेबेलम किस चीज़ में आ जाएगा? सेरेबेलम का एक सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है कि आपकी बॉडी की जो मोमेंट्स वगैरह होती है उसे कंट्रोल करा देगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। So option B is the correct answer, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, a gymnast is able to balance his body upside down even in the total darkness. Reason क्या है? एक जिमनास्ट है मेरे दोस्तों जो कि पूरे अंधेरे में भी अपने बॉडी का कंट्रोल करा रहा है, बैलेंसिंग करा रहा है। रीजन क्या होने वाला है? जल्दी जल्दी जल्दी। एक जिमनास्ट क्या करा है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। इसका आंसर आपका हो जाएगा B, that is the vestibular apparatus. इसके बीच में क्या होता है मेरे दोस्तों, बैलेंस ऑफ द बॉडी किया जाता है। इसके अंदर फ्लूइड्स होते हैं क्या? हाँ भैया, जिसके थ्रू क्या किया जाता है, रिसेप्टर्स के थ्रू मैं इधर चला मैं उधर चला, ये मूवमेंट्स आपकी की जाती है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने। ओके जीनत, कोई बात नहीं, कर लेंगे अच्छे सब कुछ। A chemical signal that has both endocrine as well as the neural roles. Signal नहीं देना चाहिए तो हार्मोन देना चाहिए तो और ज़्यादा अच्छा हो जाता, ठीक है। केमिकल हार्मोन आप कह सकते हो जिसके पास endocrine as well as the neural दोनों रोल्स प्रेजेंट होने वाले हैं। मेलाटोनिन, कैल्सिटोनिन, इपिनेफ्रिन और उसी के साथ कॉर्टिसोल। बहुत बढ़िया, जल्दी से रीका कर लेंगे बात, बहुत बढ़िया। यस भूषण, रीका कर लेंगे बात, डोंट वरी। इपिनेफ्रिन आपका आ जाएगा। इपिनेफ्रिन जो होता है मेरे दोस्तों कॉर्टिसोल की तरफ नहीं, इपिनेफ्रिन ही क्यों? क्योंकि आपको फाइट एंड फाइट रिएक्शन में बहुत ज़्यादा हेल्प कराता है। तब उस कंडीशन में एंडोक्राइन रोल भी कंप्लीट कराता है, उसी के साथ न्यूरल रोल भी कंप्लीट कराता है। सो ऑप्शन सी कहना सबसे ज़्यादा अहम रहने वाला है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने, which of the following does not favour the formation of large quantities of dilute urine? किसकी वजह से ज़्यादा डाइल्यूट यूरिन नहीं होती है? Okay, does not favour the formation of large quantities of dilute urine. Which of the following does not favour the formation of large quantities of dilute urine? आपको लगता नहीं क्या क्वेश्चन थोड़ा सा टिल्टेड दिया है? What do you think? Does not favour the formation of large quantities of dilute urine. Okay okay okay, alcohol, caffeine और रेनिन, ठीक है। इसके अंदर आपका आंसर क्या आ जाएगा? अरे बेटा एक चीज देखना, एट्रियल नाइट्रोयूरेटिक फैक्टर क्या करता है? ये वैसो डायलेशन कर देगा, ठीक है। क्या करता है? वैसो डायलेशन कर देगा। क्या करता है? वैसो डायलेशन करेगा, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करेगा। एडीएच होना चाहिए था, हाँ एडीएच यहाँ पर आंसर होना चाहिए था, ठीक है। एडीएच यहाँ पर आंसर होना चाहिए था। एडीएच यहाँ पर अगर दिया होता तो क्वेश्चन सही हो जाता। हाँ हाँ, क्योंकि एएनएफ होता है ना, एंटीगोनिस्टिक हो जाएगा रास के साथ में, ठीक है, सही बात है। नहीं नहीं, ये क्वेश्चन मुझे लगता है कि यार देखो, ये जो हमने क्वेश्चन पेपर आज का डाला है ना, आज जो क्वेश्चन पेपर यूज़ किया है वो 2015 ए आई पी एम टी का है, ठीक है, ए आई पी एम टी का। बट मुझे लगता है कि इस क्वेश्चन के साथ किसी ने छेड़खानी की है, क्योंकि ये एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि मैंने 2015 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है, इसके बीच में कोई तो ऑप्शन है जो कि मैच मिसमैच किए है, ठीक है। दैट्स वाई मुझे लगता है कि इसके अंदर अलग हो जाएगा, कोई बात नहीं। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा साइड में रख दो, कोई बात नहीं, क्योंकि आपने क्वेश्चन पहले भी देखा होगा। कैपेसिटेशन जो होता है वो किस रेफर किस चेंज को रेफर करता है? कैपेसिटेशन मतलब क्या होता है? जल्दी से। नहीं, अल्कोहल भी नहीं आएगा। Capacitation refers to changes in the, जल्दी से, capacitation refers to changes in क्या होता है? बहुत बढ़िया, इसका आंसर आपका हो जाएगा option A, that is the sperm before fertilization. आपको पता है मेरे दोस्तों, जो स्पर्म्स होते हैं वो जब भी फीमेल जेनिटल्स के अंदर जाते हैं, फीमेल जेनिटल्स के अंदर नहीं, फीमेल जेनिटल ऑर्गन्स के बीच में, लाइक आप कह सकते हो वजाइना, सर्विक्स वगैरह जब जाते हैं तब क्या होता है, उसके ऊपर कैपेसिटेशन हो जाएगा, उनकी मोटिलिटी और भी वहाँ पर ज़्यादा बढ़ने वाली है, फंक्शनल मोटिलिटी हो जाएगी। बहुत बढ़िया, option is the correct answer. Next question, which of the following is not an important component of initiation of parturition in humans? जल्दी से, which of the following is not important component of initiation of parturition in the humans? जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन को आंसर कर सकते हो आप। सर कितने क्वेश्चन है? लास्ट फाइव क्वेश्चंस मुझे लगता है, फाइव टू टेन क्वेश्चंस होंगे। बहुत बढ़िया। तो एक चीज़ देखना मेरे दोस्तों, जो आपका प्रोलैक्टिन हो जाएगा उसका फंक्शन खास करके मिल्क फॉर्मेशन में, ब्रेस्ट ग्लैंड की फॉर्मेशन में हो सकता है। वेरी गुड, सही बात है, डी कह रहे हो, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, जल्दी से। जो the following cells during gametogenesis is normally diploid, normally diploid cell पूछी है मेरे दोस्तों, कौन सी होती है? Primary polar body, spermatid, spermatogonia हो जाएगा, सेकंड पोलार बॉडी आपकी होने वाली है। जल्दी से सॉल्व कर सकते हो मेरे दोस्तों। यहाँ पर पूछा है कि गैमेटोजेनेसिस के वक्त डिप्लॉइड कौन सा था। बहुत बढ़िया, आपकी जो स्पर्मेटोगोनिया होता है और उसके साथ प्राइमरी स्पर्मेटोगोनिया भी आप डाल सकते हो, ठीक है। वो कौन सी सेल्स होती है मेरे दोस्तों? वो आपकी डिप्लॉइड सेल होने वाली है। सो ऑप्शन आपका आ जाएगा सी। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, ये लास्ट क्वेश्चन पकड़ लो, ठीक है। Hysterectomy is surgical removal of, and आज मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि one of my younger sister आप कह सकते हो, मेरे से बहुत छोटी सिस्टर है मेरी, and she have been detected with the A M L, means कि she have been detected with the blood cancer. तो आज का दिन वैसे तो मैं सेशन लेने ही नहीं वाला था, मैं आप आप मेरे को थोड़ा सा हंसते हुए देख रहे हो ना, आज मैं जानबूझकर हंस रहा था बिकॉज थोड़ा सा स्ट्रेस था, मेंटल प्रेशर था, and literally I was not feeling well. Still मैंने इस सेशन को कंटिन्यू किया बिकॉज आई थॉट कि यार हमारी neet एग्जामिनेशन बहुत नज़दीक आ रही है, this is the last few moments कि यार अभी हम गिव अप नहीं कर सकते। सो uh, आज के सेशन के अंदर अगर मेरे से कुछ गलती हुई होगी सो प्लीज़ डोंट माइंड, ठीक है। तो इसके अंदर हिस्टेरेक्टॉमी जो होती है तो सर्जिकल रिमूवल होता है दोस्तों आपकी यूट्रस का, ठीक है। यूट्रस को हम इसके अंदर रिमूव करेंगे। मल्टीपल कंडीशंस होती है जिसके अंदर इसे रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। थैंक यू लिखा, yes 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 yes, thank you Pooja, thank you everyone. So हमारा नेक्स्ट सेशन कल हो जाएगा, ठीक है। कल से मैंने यूनिट वाइज क्लासेस रखी है, यूनिट फर्स्ट कल आपको पढ़ के आना है मेरे दोस्तों, तो आप अच्छे तरीके से कर दोगे। Thank you Deepti, thank you. तो uh, कैसे कर देंगे, कल यूनिट फर्स्ट को हम सॉल्व करने वाले हैं मेरे दोस्तों, तो कल अच्छे से पढ़ के आ जाना उस सेशन को, अच्छे से उसे कर देंगे, ठीक है। Thank you, thank you everyone.
नहीं नहीं नहीं, वो बहुत छोटी है, she is almost thirteen years old. Okay mock है क्या? हाँ मॉक नहीं, ये बस यूनिट फर्स्ट को सॉल्व करेंगे। हम कैसे करेंगे कि अभी यूनिट यूनिट वाइज टेस्ट को भी सॉल्व करा के रख देंगे। आज स्पेशल क्लास नहीं है, कल स्पेशल क्लास हो जाएगी। यस, कल यूनिट फर्स्ट नहीं, इलेवेंथ का ही फर्स्ट यूनिट है। Yes, thank you thank you. कल यूनिट फर्स्ट इलेवेंथ का एज वेल एज उसी के साथ स्पेशल क्लास के अंदर फुल सिलेबस टेस्ट, उसके अंदर मैं एनटीए के टेस्ट कंडक्ट करा दूंगा, ठीक है। Thank you thank you everyone. तो चलो जल्दी से कल वाली सेशन में मिलते हैं। अभी आज मैं यही एंड करना चाहूँगा इस सेशन को। Thank you Zeenat. Okay चलेगा, यस चलेगा। तो इस सेशन को मैं एंड करता हूँ, जल्दी मिलते हैं कल के सेशन के अंदर। तब तक के लिए bye bye, have a nice day, take care my friends.